दोस्तों CGPSC के आने वाले प्रीलिम्स में जो सबसे इंपॉर्टेंट स्किल है जो आपको आनी चाहिए वो है कि आप कैसे ऑप्शंस को एलिमिनेट करके ऐसे क्वेश्चंस बना ले जाते हैं जिनका डेफिनेट फैक्चुअल नॉलेज आपको नहीं है, बट किसी तरह का लॉजिक या किसी तरह का स्मार्टनेस यूज़ करते हुए आप उस पर्टिकुलर क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कर रहे हैं। चलिए, आज ये जो वीडियो थोड़ा सा लंबा होने वाला है तो मैं ज़्यादा ओवर एक्सप्लेन नहीं करूँगा चीज़ों को और चीज़ों को प्रैक्टिकल तरीके से एक्सप्लेन करने की कोशिश करूँगा। आज की वीडियो में देखते हैं कि ऑप्शंस कैसे एलिमिनेट करें। सबसे पहले तो हमको ये पता होना चाहिए कि हमको एलिमिनेशन सीखने की ज़रूरत क्या है। पहली चीज़ ये कि सब चीज़ें ज्ञान से नहीं बनेंगी। जिस प्रकार का नेचर ऑफ क्वेश्चंस आ रहा है, रिसेंटली CGPSC के प्रीलिम्स में 2020 की बात हो, 2021 की बात हो, अब नॉलेज बेस्ड नहीं रह गया है जहाँ पर वन लाइनर क्वेश्चन पूछा जाता है। कभी-कभी कॉन्सेप्चुअल और मल्टीपल स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन पूछे जाते हैं जिनको जो, अ, मेन स्ट्रीम CGPSC का जो स्टाइल था जिसमें सिंगल लाइन के क्वेश्चंस होते थे, अब उनसे उनको सॉल्व कर पाना पॉसिबल नहीं है, इसलिए आपको एलिमिनेशन सीखना ज़रूरी है। No matter how do try, you can't study everything. For example बात ले लेते हैं इंडियन ज्योग्राफी का। इंडियन ज्योग्राफी अगर आपको पढ़नी है तो आप कोचिंग का कोई स्मार्ट सोर्स से पढ़ेंगे। उसके बाद ऐसा नहीं है कि आप एनसीईआरटी भी लगा लेंगे। उसके बाद ये भी नहीं हो सकता कि आप बर्नवाल से भी नोट्स बना लिए। उसके बाद ये भी नहीं हो सकता कि आपने माजिद हुसैन उठा लिए और ऑप्शनल के भी बुक्स पढ़ लिए, जस्ट because आपको लगता है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा फैक्ट कलेक्ट कर लेंगे। देखिए, ह्यूमन ब्रेन की क्षमता होती है, आपके रिवीजन टाइम की क्षमता होती है, और आपके पास लगभग 20 या 21 सेक्शन और हैं अपने प्रीलिम्स और मेंस के लिए प्रिपेयर करने के लिए। तो it is not very much logical कि आप किसी एक ही सब्जेक्ट के पीछे अपना पूरा ध्यान लगाएंगे। तो आप समझिए कि जितना भी आप ट्राई कर लीजिए, आप ज़्यादा चीज़ नहीं बना सकते हैं, आप सारे फैक्चुअल नॉलेज आपके पास नहीं हो सकता है, and you will be working with a deficiency of information for most of the cases अब आने वाले प्रीलिम्स में। उसके बाद जो रिसेंट ट्रेंड हमने देखा है 2020 और 21 के पेपर्स में कि completely off the mainstream syllabus questions पूछे जा रहे हैं। इंडियन ज्योग्राफी क्वेश्चन बहुत ही, अ, कह सकते हैं कि टिपिकल आ रहे हैं। साथ ही साथ अगर आप देखेंगे सोलर सिस्टम साइंस के भी जो क्वेश्चन है वो कहीं ना कहीं आपको रियलाइज़ होगा कि जो मेन स्ट्रीम सिलेबस रहा है उससे थोड़ा सा हट के आ रहे हैं। ऐसे टाइम पे भी एलिमिनेशन करना एक बहुत इंपॉर्टेंट स्किल हो जाता है। चौथी बात यह है कि जैसे हमको पता है कि if you don't take chances you are going to surely fail. अब वो वाला ज़माना जा चुका है CGPSC का जिसमें आप 50 या 60 नेट करेक्ट करके आ जाते थे। अब ऐसा हो गया है कि अगर पेपर में लगभग 60 ईजी क्वेश्चंस है तो कट ऑफ जा रहा है 128 से 129 तक। मतलब अगर आप 60 ईजी क्वेश्चंस में से 60 100% एक्यूरेसी से सॉल्व करते हैं फिर भी चांसेस है कि आपका प्रीलिम्स नहीं निकलेगा। इसका सबसे बेहतरीन जो एग्जांपल है वो 2018 का प्रीलिम्स है, जहाँ पे बहुत सारे लोगों का इंक्लूडिंग my self prelims रुक गया था because हमको लगा था कि भाई ये तो वैसे ही पेपर है जैसे आया हुआ है तो हम लोग को ज़्यादा अटैम्प्ट नहीं करना चाहिए। तो इस बार ज़्यादा अटैम्प्ट करने से डरने वालों को प्रॉब्लम हो सकती है क्योंकि अब जो नेचर ऑफ क्वेश्चन है ना उसमें आपको चांसेस अपने लेने पड़ेंगे, मे बी बाई एलिमिनेशन और may by some other trick. अगर आप हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी के जो कन्वेंशनल पैटर्न है, जो कि मेरे हिसाब से अब आउटडेटेड हो चुका है CGPSC में, अगर उसको अभी भी फॉलो कर रहे हैं तो मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं आपको दिक्कत होगी। एलिमिनेशन एफर्टलेस नंबर है। एलिमिनेशन में ना आपको ज़्यादा कुछ पढ़ना है, ना ज़्यादा आपको कोई मेहनत करनी है नए फैक्ट्स में। आपको सिर्फ स्मार्टनेस, स्मार्टनेस से डील करना है क्वेश्चन को, उसको बार बार पढ़ना है और देखना है कि कौन से ऑप्शंस एलिमिनेट हो सकते हैं। तो मेरे ख्याल से एलिमिनेशन वाली जो ट्रिक है ये आपको फ्री के नंबर दिलाती है in comparison to your nearest competitor. और बात मान के चलिए दोस्तों, अगर आपको टॉप फिफ्टी रैंक लानी है CGPSC किसी भी एग्जामिनेशन में, किसी भी वनडे एग्जामिनेशन में, व्यापम के एग्जामिनेशन में, या फिर कोई भी ऑल इंडिया लेवल का अगर कोई आप एंट्रेंस एग्जाम दे रहे हैं, कंपटीशन फाइट कर रहे हैं किसी वैकेंसी के लिए, तो अगर आपको एलिमिनेट करनी आ रही हैं चीज़ें तो there are very much chances कि आप जो है फिफ्टी परसेंट क्राउड को ऑलरेडी बीट कर चुके हैं। एंड CGPSC और सी जी व्यापम के कॉन्टेक्स्ट में मैं आपको बहुत ही स्ट्रेट फॉरवर्ड बता सकता हूँ कि अगर आपने मास्टरी कर रही, कर ली है अपने एलिमिनेशन वाले टैक्टिक पे, तो आपको टॉप ट्वेंटी या टॉप थर्टी रैंक में आने से कोई नहीं रोक सकता है। मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस रहा है CGPSC के वनडे एग्जामिनेशंस को लेके। एलिमिनेशन जो मेथड है वो आपको हमेशा ज़्यादा स्कोर करने में मदद करता है। एटलीस्ट मुझे लगता है कि बाईस से छब्बीस नंबर तक इम्प्रूव हो जाते हैं एलिमिनेशन मेथड से। तो दोस्तों एलिमिनेशन बहुत ही एफर्टलेस चीज़ है। स्टार्टिंग में आपको प्रैक्टिस से थोड़ा समझने में आपको, अ, टाइम लग सकता है कि कैसे एलिमिनेट करते हैं, इसको मैं एक्सप्लेन करूंगा इस वीडियो में। I will try my level best. तो आपको एलिमिनेशन वाला जो स्किल है आनी चाहिए, क्योंकि अब सिर्फ और सिर्फ फैक्चुअल नॉलेज से आप नंबर नहीं उठ रहे हैं, उनकी एक लिमिटेशन आ गई। फॉर एग्जाम्पल अगर सिक्सटी क्वेश्चंस हैं out of hundred total question in CGPSC prelims, आपने वो बना दिया है, तो ऐसा नहीं है कि एक सौ बीस नंबर पे डेफिनेटली कट ऑफ निकल जाएगा। अब लोग क्या कर रहे हैं, वो लोग स्मार्ट हो गए, वो लोगों ने अटेम्प्ट करना चालू कर दिया, वो लोग चांसेस ले रहे हैं, तो कट ऑफ एटलीस्ट वन twenty eight से वन थर्टी नंबर जाएगा। फॉर एग्जाम्पल अगर आप देख सकते हैं two thousand, I think, two thousand eighteen का एग्जाम्पल आप ले लेंगे, तो वहाँ पे आपको पता चलेगा कि ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस होते हैं जो इजी होते हैं, आजकल वो सबको ही बनाने लग गए हैं। अगर आपको नॉर्मल या फिर एवरेज कंपटीशन को बीट करना है, you have to take that extra steps, you have to take those extra attempts at more number of questions in CGPSC prelims. तो हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी मिथ हो गई है। अब थोड़ा आपको हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी से ज़्यादा जाके चांस लेके अटेम्प्ट करना पड़ेगा, एंड that's where आपको एलिमिनेशन करने का जो स्ट्रैटेजी है या फिर टैक्टिक है या फिर जो सेंस है वो आना चाहिए।
नेक्स्ट देखते हैं वेयर टू यूज एलिमिनेशन। देखो मल्टीपल स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन होते हैं, वहाँ पे आपको एलिमिनेशन यूज़ करना चाहिए। अगर ऐसा कोई ऑप्शन है जो आपको पता है कि डेफिनेटली सही है या डेफिनेटली गलत है, तो आप इसको एलिमिनेट करके ऑप्शंस तक अराइव कर सकते हैं। For example A B C D है, आपको पता है कि ऑप्शन ए और ऑप्शन डी डेफिनेटली गलत है, तो आप सी और बी में चांसेस ले सकते हैं। तो ये जो टैक्टिक है ये मल्टीपल स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन से बहुत अच्छा वर्क करती है। इसका सबसे ब्यूटीफुल एग्जांपल है जो पॉलिटी के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं छत्तीसगढ़ पीएससी में, वो कहीं ना कहीं इस ओरिएंटेशन के होते हैं। तो you can use elimination method for such type of questions. Where elimination में not work, देखो अगर जो मेन स्ट्रीम CGPSC का स्टाइल रहा है 2018 के पहले तक का, कि single liner purely factual questions, for example Raja Ravi Varma का डेट ऑफ बर्थ बता दो, तो इस प्रकार के क्वेश्चंस में एलिमिनेशन टैक्टिक उतना, उतना ज़्यादा इफेक्टिव नहीं होती है, क्योंकि एलिमिनेशन टेक्निक यूज़ करने के लिए आपको थोड़े से वर्ड्स चाहिए होते हैं, थोड़े स्टेटमेंट चाहिए होते हैं, थोड़ा सा ज़्यादा बॉडी चाहिए होती है वर्क करने के लिए, ठीक है। तो एलिमिनेशन ऐसे single liner straight forward questions में मुझे लगता है कि आपको उतने मदद नहीं देगा। अब एलिमिनेशन में जो अस्त्र शस्त्र होते हैं, कौन सी कौन सी चीज़ें हैं जो आपको हेल्प करती है एलिमिनेट करने के लिए, उसको देखते हैं। सबसे पहले तो नॉलेज, कोई फैक्ट्स है, अगर आपको पता है कि ये डेफिनेटली सही है, डेफिनेटली गलत है, तो आपका एक ऑप्शन कट जाता है, तो बाकी तीन ऑप्शन में आप चांसेस ले सकते हैं। लॉजिक हो सकता है, लॉजिक फॉर एग्जाम्पल, अगर आपको पूछ दे रहा है कि वन हॉर्न्ड राइनोसोरस सिर्फ इंडिया में मिलता है एशिया में, क्या ये स्टेटमेंट सही है गलत है, तो आप इसमें अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जो राइनोसोरस है या फिर जो गेंडा है वो असम में मिलता है, और Assam is very close to the international boundary of Nepal as well as Bangladesh. तो चांसेस हो सकते हैं कि जो राइनोसोरस है इन दोनों पर्टिकुलर कंट्रीज में भी आते जाते हों, ठीक है। तो ऐसा है कि अगर मान लीजिए कोई स्पीसीज सेंट्रल इंडिया में मिल रही है या फिर वो मिल रही है ईस्ट कोस्ट में या वेस्टर्न कोस्ट में, तो आपको पता है कि सेंट्रल इंडिया हो या ईस्ट कोस्ट हो वेस्ट कोस्ट हो, तो वहाँ से, अ, उस, उस स्पीसीज़ का ट्रैवल करके इंटरनेशनल बाउंड्री पार करके नेबरिंग कंट्री में जाना का चांसेस बहुत कम होते हैं। तो आप वहाँ पे श्योर हो सकते हैं कि वो स्पीसीज सिर्फ इंडिया में मिलती है। फॉर एग्जांपल अगर कोई स्पीसीज सिर्फ मध्य प्रदेश में मिल रही है तो it can be, uh, very good chances कि वो आजू बाजू के कंट्रीज़ में ना मिले और सिर्फ इंडिया में मिले, एशिया में। लेकिन when it comes to दो स्पीसीज जो कि ऐसे स्टेट में मिल रहे हैं जहां आजू बाजू लैंड बाउंड्री शेयर कर रहे हैं किसी और कंट्री के साथ, इंटरनेशनल बाउंड्री, तो वहाँ पे चांसेस कम हो जाते हैं उस स्पीसीज के एक्सक्लूसिवली इंडिया में मिलने के। तो ये एक पर्टिकुलर चीज़ है जिसमें आप लॉजिक लगा सकते हैं। तीसरा, कुछ ऑब्वियस क्लूज होते हैं जो मैंने देखे हैं स्टेटमेंट्स में कि ब्रैकेट में हिंदी इंग्लिश वर्जन अगर लिखा हुआ है, फॉर एग्जांपल वन भैंसा और ब्रैकेट में बाबुलस बुबालिस दिया हुआ है और बाकी तीनों ऑप्शन में ब्रैकेट नहीं दिया हुआ है, तो यूजुअली ये सही ऑप्शन होता है। दूसरा, अगर ओवर एक्सप्लेन्ड है कोई ऑप्शन, देखिए एग्जामिनर भी चाहता है कि उसके क्वेश्चन में ज़्यादा दावा पत्ती ना आए, तो मान लीजिए कि चार ऑप्शन है, उसमें से तीन ऑप्शन में सिंगल लाइन का एक्सप्लेनेशन है और जो चौथा ऑप्शन है उसमें दो या तीन लाइन का एक्सप्लेनेशन है, तो मान के चलिए कि वो ज़्यादा लेंथ वाला जो ऑप्शन है वही आपका आंसर हो सकता है, क्योंकि जो एग्जामिनर है वो ये चाहता है कि वो कोई भी कोर कसर ना छोड़े, कोई भी दावा पत्ती का स्कोप ना छोड़े, तो इसलिए वो ओवर एक्सप्लेन करता है कभी-कभी उस स्टेटमेंट को।
तो अगर आपके पास ऐसे कोई ऑप्शंस हैं जिसमें तीन में सिंगल लाइन है और चौथे में दो लाइन है और आपको लग रहा है कि इसमें ओवर एक्सप्लेन करने की कोशिश कर रहा है, तो usually that is the real answer. उसके बाद हट कर लिखे ऑप्शन। फॉर एग्जांपल अगर आपको किसी सिटी, आ, कोई चीज़ पूछी है और उसमें चार सिटीज़ दिए हुए हैं, दिल्ली, मुंबई, चेन्नई और कोलकाता, तो इसमें ना थोड़ा डिफिकल्ट होता है चीज़ों को गेस करने के लिए। यहाँ पे जो बेस्ट गेस हो सकता है वो हो सकता है दिल्ली, क्योंकि यूजुअली कोई भी सेमिनार है, फंक्शन है, उनकी लॉन्चिंग दिल्ली में ही होती है। लेकिन अगर कोई हट के कोई सिटी का नाम आ गया है which is not very common, for example Delhi, Mumbai, Kolkata and option D Jabalpur, तो वहाँ पर इसलिए प्लेस किया जाता है because it is the answer. तो इस प्रकार के अगर थर्ड टीयर सिटीज़ या फिर हट के ऑप्शन आपको मिल जाए, फॉर एग्जाम्पल औरंगाबाद, जबलपुर, ओरछा, ग्वालियर, तो यूजुअली वो सही आंसर होते हैं। तो मेरा आपको यही, अ, रिकमेंडेशन है कि ये हट के ऑप्शन को भी देखने की कोशिश करिए। फॉर एग्जांपल एक क्वेश्चन आया हुआ था CGPSC 2018 में कि पर्टिकुलर कोई रिपोर्ट थी, इसको किसने दिया है, IMF, World Bank, United Nation और एक UNCTAD था। तो जो UNCTAD है उतना पॉपुलर ऑप्शन नहीं है, तो वहाँ से आपको एक सेंस लगना चाहिए कि अब कोई रिपोर्ट निकली है और ये स्पेसिफिकली UNCTAD आ गया है तो इसलिए आया है क्योंकि दैट इज़ द आंसर. तो ये एक आपको सेंस आना चाहिए कि अगर हट के कोई चीज़ आपको दिख जाए वहाँ पे तो usually that is the answer. इसके बाद देखते हैं कि एकदम से अनपॉपुलर जगह का ऑप्शंस में आना, फॉर एग्जांपल जबलपुर। एंड अगर आपको अगर कोई कंफ्यूजन है, जो सबसे इंपॉर्टेंट टिप है जो मैं देना चाहता हूँ कि, अ, मान लीजिए कि ऑप्शन में तीन स्टेटमेंट है, 1 2 3, एंड पूछ रहा है which are correct, 1 correct, 1 and 2 correct, 1 2 and 3 correct या 1 एंड 3 करेक्ट। तो अगर आपको पक्का है कि 1 एंड 2 सही आंसर है तो मैं आपको हमेशा बोलूँगा कि जब तक आपको डेफिनेटली नहीं पता है कि स्टेटमेंट 3 गलत है तो आप स्टेटमेंट 3 को भी सही मान लिया करो और 1 2 एंड 3 तीनों को सही मान के वाला ऑप्शन टिक कर दिया करो। तो हमेशा जो ज़्यादा इंक्लूसिव आंसर है ना, या ज़्यादा इंक्लूसिव ऑप्शन है, उसको सिलेक्ट करिए। जहाँ तक मेरा ओपिनियन रहा है, अगर इस प्रकार का एलिमिनेशन वाला चीज़ आ गया जिसमें एक स्टेटमेंट गलत है, दो स्टेटमेंट सही है, तो कट ऑफ बहुत नीचे चला जाता है। ना ऐसा ट्रेंड मेरे को देखने में नहीं मिला है CGPSC में। तो what you can basically do is कि, अ, जो ऑप्शंस हैं उसमें जो ज़्यादा इंक्लूसिव ऑप्शन है, ज़्यादा से ज़्यादा स्टेटमेंट को सही मान रहा है, उसको आप इंक्लूड कर लिया करो। फॉर एग्जाम्पल कोई स्कीम है, उसके बारे में बोल रहा है कि 1 correct, 1 and 2 correct, 1 2 3 correct, 1 2 3 4 correct. तो यूजुअली क्या होता था कि 1 2 3 4 करेक्ट कर देता था अगर मेरे को सही सही पता है वो चीज़ें, या फिर मेरे को थोड़ा सा भी अगर डाउट है तो एक मोर इंक्लूसिव ऑप्शन को मैं चूज करता था। तो ये एक पर्टिकुलर ट्रिक है जो आप फॉलो कर सकते हैं। उसके बाद कोई अगर आपको वियर्ड गट फीलिंग है, इसका कोई ज़्यादा सेंस नहीं है, लेकिन अगर आपको लगता है कि ये पर्टिकुलर क्वेश्चन मेरा पढ़ा हुआ है या फिर कहीं से याद आ रहा है तो गो फॉर it, क्योंकि रूम में आके ना रिग्रेट करने से अच्छा है कि नेगेटिव उठा लो। एंड मेरे सेंस में ऐसे टाइप की गट फीलिंग यूजुअली सही होती है, क्योंकि कभी ना कभी आपने उसको पढ़ा होता है पोर्शन को। तो ये है एलिमिनेशन के अस्त्र शस्त्र, नॉलेज, लॉजिक, कुछ क्लूज, मोर इंक्लूसिव ऑप्शन और कुछ वियर्ड गट फीलिंग से भी आप अपने साथ जा सकते हैं इन एग्जामिनेशन। लेकिन ये सब करने के पहले you have to practice them a lot past year के क्वेश्चंस में as well as test, test series में।
अब दोस्तों, मेरा कोई भी जो डेमोन्स्ट्रेशन होता है, कोई भी एक्सप्लेनेशन होता है, वो वर्किंग एग्जांपल्स के बिना अधूरा होता है। तो चलिए 2021 का जो प्रीलिम्स पेपर है उसको देखते हैं। इस पेपर को मैं रियल टाइम सॉल्व करने की कोशिश करूंगा। मैं एकदम क्लियरली बता दे रहा हूँ कि थोड़ा सा फैक्चुअल नॉलेज मेरा कमज़ोर हो चुका है because it has been almost more than an year जो लास्ट टाइम मैंने पढ़ा था इस पर्टिकुलर एग्जामिनेशन के लिए। फिर भी मुझे नहीं लगता है कि वो ज़्यादा इफेक्ट करेगा कि CGPSC PRELIMS में जो चीज़ें बननी होती है वो बनती है, नहीं बननी होती है नहीं बनती है। तो इसमें आप जो स्मार्टनेस देखेंगे किस प्रकार से मैं टैकल कर रहा हूँ क्वेश्चंस को, और साथ ही साथ मैं आपको बता दूँ कि मैं पहली बार इन क्वेश्चंस को पढ़ रहा हूँ। 2021 का प्रीलिम्स मैंने नहीं दिया था, जो 2022 फरवरी में हुआ था। तो this is the first time that I am looking this questions and I will try to solve them. कुल मिला के ऐसे 50 क्वेश्चंस मैंने छाटे हैं इस पर्टिकुलर पेपर से, मतलब लगभग आधे क्वेश्चंस जिनको छू पाना थोड़ा मुश्किल है, तो उसको मैं देखते हैं कि किस प्रकार से हम एलिमिनेट करके इन पर्टिकुलर चीज़ों को जमा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों देखते हैं कि कैसे हम लोग 2021 के प्रीलिम्स के क्वेश्चन पेपर का यूज़ करते हुए इस पर्टिकुलर एलिमिनेशन मेथड का यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों तो आप लोगों के सामने है CGPSC 2021 का पेपर। इसमें लगभग 50 ऐसे क्वेश्चंस थे जिसमें आपको एलिमिनेशन मेथड यूज़ करना था। यहाँ जो पर्टिकुलर एग्जाम का जो आंसर्स है वो लगभग कट ऑफ के हिसाब से, अगर मार्केट ट्रेंड के हिसाब से जाएंगे, क्योंकि अमेंडेड मॉडल आंसर अभी जारी नहीं हुआ है, तो 78 से लेके 83 के बीच में है। इसका जो हिसाब था, मैंने उस दिन CGPSC PRELIMS का पेपर होते साथ 5 बजे जब आपका सी सेट का पेपर ख़त्म हुआ था, तब मैंने रिलीज़ कर दिया था कट ऑफ कि ये 78 से लेके 83 के बीच में जाएगा, और लगभग इसी के रेंज वाले जो स्टूडेंट्स हैं उनका सिलेक्शन हुआ है। वंस अगेन मार्केट डिबेट्स में मैं नहीं जाना चाहूँगा क्योंकि जो अमेंडमेंट अमेंडेड मॉडल आंसर वो अभी नहीं आया है। तो जिनके 74 आ रहे थे इनका सिलेक्शन हो गया है, जिनके 85 आ रहे थे उनका सिलेक्शन नहीं हो पाया है। इसका जो एक रीज़न है वो ये हो सकता है कि जो फाइनल, फाइनल जो मॉडल आंसर है उसमें क्या क्वेश्चंस को सही लिया गया है, क्या क्वेश्चंस को गलत लिया गया है, वो तो एग्जामिनेशन प्रोसेस का पूरा कंप्लीशन के बाद ही आपको पता चलेगा। तो फिलहाल इस 50 क्वेश्चंस पर हम लोग चर्चा करते हैं। देखिए ये एलिमिनेशन मेथड इंपॉर्टेंट इसलिए भी हो जाता है क्योंकि 50 क्वेश्चन का मतलब है 100 नंबर, और जब आपका कट ऑफ 78 से लेके 83 जा रहा है और 100 नंबर के क्वेश्चंस आपके ऐसे हैं जिसमें आप दिमाग लगा सकते हैं या फिर जहाँ आपको ऑप्शंस एलिमिनेट करने की ज़रूरत है, तो आप इंपॉर्टेंस का समझ सकते हैं कि इन 50 क्वेश्चंस में अगर आपने लगभग ऐसा मान के चलते हैं कि 23 क्वेश्चन भी सही कर लिए, प्लस 23 क्वेश्चन जो ईजी है जो आपने आपने बना लिए, ठीक है, तो लगभग 46 नंबर, 46 क्वेश्चंस बन जाएंगे, तो आपका जो स्कोर है वो जा सकता है 92। तो आप देख सकते हैं कि किस प्रकार से एक बार अगर आपने अगर आपने एक बार एलिमिनेशन से क्वेश्चंस उठाना चालू कर दिए तो जो इजी नंबर ऑफ क्वेश्चंस है ये तो हर कोई बनाएगा। इजी नंबर ऑफ क्वेश्चंस को ध्यान से देखिएगा, जो इजी नंबर ऑफ क्वेश्चंस है वो हर कोई बनाएगा, जो कि लगभग होंगे इसके हिसाब से 23 है तो लगभग बोलते हैं 46 नंबर। इसके ऊपर जो टफ क्वेश्चंस होते हैं ना, जो एलिमिनेशन से बनते हैं, उसको आप ऐड करेंगे ना तो ये टोटल जो कट ऑफ होता है मान लीजिए कट ऑफ गया है 78, तो उसके पार जाने में ना आपको बहुत ज़्यादा मदद करता है। तो कुल मिला के ना फंडा ये है कि इजी क्वेश्चंस तो हर कोई बनाएगा, ये जो 50 क्वेश्चंस है ना, इनमें गेम डिसाइड होता है कि आप CGPSC PRELIMS पार कर रहे हैं नहीं, क्योंकि इजी क्वेश्चन तो सबको बनाना है, वो तो इस क्वेश्चन तो हर कोई बनाएगा। तो 46 नंबर तो हर किसी के पक्के हैं जिसने भी डिसेंटली तैयारी करी है पिछले डेढ़ से दो साल के बीच में। उसके बाद जो गेम चालू होता है that is very important, and game का वो जो क्रूशियल पार्ट है वो आज मैं आपको वर्किंग एग्जाम्पल के थ्रू आपको समझाने की कोशिश करूंगा कि किस प्रकार से आप एलिमिनेशन मेथड का यूज कर सकते हैं। चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। ठीक है, आते हैं सुपरमैन बन के। सुपरमैन की जो सबसे ज़्यादा बड़ी खासियत होती है वो ये होती है कि सुपरमैन के पास एक्सरे विजन होता है, वो चीज़ों के आर पार दे सकता है। तो हमको क्या करना है कि इस प्रकार के जब भी क्वेश्चन आने हैं हमको डरना नहीं है, बिल्कुल सुपर हीरो वाले एक्सप्रेशन के साथ हमको अप्रोच करना है इन पर्टिकुलर क्वेश्चंस को, और निडर, निडरता से डटे रहना है कि इस पर्टिकुलर क्वेश्चन को इन्होंने दे तो दिया है, लेकिन मैं कुछ ना कुछ करके अपना लेजर आइज का यूज़ करते हुए देख लूँगा कि किस प्रकार से इन पर्टिकुलर क्वेश्चंस में ऐसे कोई क्लूज हैं क्या जिससे मैं इनका आंसर निकाल सकता हूँ। चलिए देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 2 है, इसका जो डायरेक्ट वर्जन है वो हमारे पास नहीं है, लेकिन, अ, इसमें थोड़ा सा लॉजिक लगाएंगे तो आपको पता चल जाएगा। क्वेश्चन नंबर 2 ये बोलता है कि चांग देवी का देवालय किस जिले में स्थित है। अब देखिए चांग देवी उतनी पॉपुलर देवी नहीं है, लेकिन अपने सीजी ज्योग्राफी पढ़ के रखा है तो थोड़ी सी घंटी बजनी चाहिए यहाँ पे कि चांग देवी का मतलब हो सकता है चांग बखार की पहाड़ियाँ, और चांग बखार की पहाड़ियाँ कहाँ पे स्थित है? ये स्थित है कोरिया में। तो इसका आंसर है वो हमको लाना चाहिए बी, कोरिया। और इसका मॉडल आंसर में अगर मैं देख रहा हूँ अभी साइड बाय साइड पहली बार अटेम्प्ट करिए करते हुए, तो इसका आंसर 2 कोरिया ही है। तो ये वाला क्वेश्चन हमने बना लिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो ये जो पर्टिकुलर जो एलिमिनेशन का मेथड है इसमें हमने क्या किया, सिंपल सा लॉजिक, चांग बकार की पहाड़ी कोरिया में है तो चांग देवी का मंदिर भी लगभग उसी एरिया में होना चाहिए। ठीक है, अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 6, इसको अटेम्प्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 6 की बात आ गई है, इसको अटेम्प्ट करना चालू करते हैं। निम्न कथनों को पढ़कर सही विकल्प चुनिए। राजमाता फूलो देवी कांगे का संबंध प्रसिद्ध आदिवासी व्यक्तित्व कंगला मांझी से है। संत गाहिरा गुरु का वास्तविक नाम महेश्वर था। राजमाता फूलो देवी कांगे का संबंध प्रसिद्ध आदिवासी व्यक्तित्व कंगला मांझी से है और संत गाहिरा गुरु का वास्तविक नाम महेश्वर था। कांगे कंगला, हो सकता है इनमें कोई रिलेशन होगा, हमको पता नहीं है, लेकिन देखेंगे। संत गाहिरा गुरु का वास्तविक नाम महेश्वर था। तो देखो, अ, पिछले वीडियोस में जो मैंने आपको बताया है कि इस प्रकार के क्वेश्चन अटेम्प्ट नहीं करना है, तो ये जो लॉ-, लॉजिक होता है वो मोस्टली, अ, वैलिड होता है हर चीज़ों में, लेकिन जस्ट because आपको नंबर उठाने हैं तो you have to take your chances. और अगर आपको चांसेस लेने वाली बात आती है तो किस प्रकार से अप्रोच करेंगे क्वेश्चंस को, मैं आपको बताता हूँ। देखिए, कांगे और कंगला देवी, ठीक है, कांगे और कंगला मांझी, ये दोनों ना कुछ ना कुछ रिलेटेड लिख रहा है, तो हो सकता है कि ये ऑप्शन सही हो। मान लेते हैं, हम लोग मानते हैं कि यह पर्टिकुलर ऑप्शन सही है, ठीक है। उसके बाद संत गाहिरा गुरु का वास्तविक नाम महेश्वर था, ये हमको पता नहीं है। तो इसमें हम लोग लॉजिक क्या लगाते हैं, जो मैंने आपको बताया है एलिमिनेशन के अस्त्र शस्त्र में, कि हमेशा एक मोर इंक्लूसिव ऑप्शन आपको सिलेक्ट करना है। देखिए फर्स्ट वाला ऑप्शन पढ़ के लग रहा है कि हाँ चलो ये हो सकता है सही हो, और दूसरा वाले ऑप्शन के बारे में हम लोग को श्योरिटी नहीं है कि महेश्वर भी हो सकता है, राकेश्वर भी हो सकता है, ज्ञानेश्वर भी हो सकता है, ठीक है। तो हम लोग को सेकेंड ऑप्शन को लेके बिल्कुल भी श्योरिटी नहीं है। तो ऐसे कंडीशन में अगर आपको चांसेस लेने ही हैं तो मैं होता आपकी जगह, तो अगर मैं स्टेटमेंट वन को करेक्ट मान रहा हूँ तो और उसके साथ क्या हो सकता है कि स्टेटमेंट वन अगर मैंने करेक्ट मान लिया है तो दोनों असत्य है वाला ऑप्शन तो कट गया है और केवल टू सत्य है वाला ऑप्शन कट गया है। या तो दोनों सत्य है या तो सिर्फ वन सत्य है, ये ऑप्शन बचा हुआ है। तो मैंने आपको हमेशा बोला है कि जब भी ऐसे क्वेश्चन में आप फंसते हैं तो मोर इंक्लूसिव ऑप्शन लीजिए। तो अगर मेरे को तुक्का मारना होता तो उसका आंसर मैं लेता ए। मॉडल आंसर में देखते हैं इसका क्या आंसर लिया गया है, और सिक्स का आंसर लिया गया है सी। तो आप देख सकते हैं किस प्रकार से मेरा ये क्वेश्चन जो है वो गलत हो गया है। तो कभी-कभी जो टैक्टिक होते हैं वो काम नहीं करते हैं। तो मेरा अगर कुछ इस प्रकार का इंटेंशन होता कि मैं अपने आप को सर्वज्ञाता बना, बताने की कोशिश करता आपके सामने, तो एक बार पहले से ही मैं जितने भी क्वेश्चंस को लगा के रखता और मैजिकली अपना जो लॉजिक है ना वो करेक्ट आंसर की तरफ ले जाता। लेकिन this is how examination works, this is how examination के टाइम पे आपके कुछ कुछ ऑप्शंस गलत हो सकते हैं। तो देखिए सिक्स का जो ऑप्शन आ रहा है वो सी, ये केवल पहला सत्य है। अब हो सकता है कि संत गाहिरा गुरु जी का नाम कुछ और हो, लेकिन क्योंकि मैंने पढ़ा नहीं है तो मैंने अपने चांसेस लिए, मैंने अपने चांसेस लिए तो ऐसा कह सकते हैं कि एक ऑप्शन मेरा सही हुआ है। अभी, अभी तक मैंने दो क्वेश्चन अटेम्प्ट किए हैं, इसमें एक सही हुआ है और एक गलत हुआ है। तो आप देख सकते हैं कुल मिला के मैं अभी 1.33 नंबर्स के लीड में ही हूँ, क्योंकि यहाँ पे प्लस टू मिला है, यहाँ पे माइनस पॉइंट सिक्स सिक्स मिला है, ठीक है। तो ये जो 1.33 नंबर मार्क्स है ना, जो कि अपने स्टार्टिंग से उठाना चालू कर दिए हैं, ये आपके मेंस लिखने और ना लिखने के बीच का डिफरेंस हो सकते हैं दोस्तों। तो इस प्रकार का जो कैलकुलेशन है ना, हम लोग फॉलो करते रहेंगे आने वाले स्लाइड्स में भी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। यहाँ पे मेरा जो पर्टिकुलर लॉजिक था, एलिमिनेशन था, वो थोड़ा सा गलत हो गया, लेकिन एग्जाम टाइम में भी ऐसा होता है, सब कुछ आइडियल नहीं जाता है। कुल मिला के जो 50 क्वेश्चन है ना, उसमें हम लोग कैलकुलेट करके देखेंगे किस प्रकार से कितने ऑप्शन सही हैं, गलत है, और वहाँ पे सम टोटल क्या बैठ रहा है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 20, वर्ष 2017-18 में कृषि वृद्धि बहुत कम थी, माइनस टेन पॉइंट नाइन जीरो दर्ज की गई थी। 2017-18 में कई जनपद सूखे की समस्या से जूझ रहे थे। अब देखिए कि सीधी सी बात है कि 2017-18 में अगर कृषि वृद्धि कम ही है तो इसका मतलब ये होगा सूखा होगा। तो ये जो ऑप्शन है ना, ये ऑप्शन सही लग रहा है मुझे, और ये इसका कह सकते हैं कि सही एक्सप्लेनेशन है, क्योंकि ये वाला जो ऑप्शन है ना, ये क्वेश्चन ये 2020 के प्रीलिम्स में मेरे ख्याल से पूछा गया है कि कौन से वित्तीय वर्ष में जो कृषि की जो वृद्धि है वो नकारात्मक थी या ऋणात्मक थी। तो ये वाला क्वेश्चन पूछा गया है, तो यहाँ पे आपको यूज़ हो जाएगा आपके पास्ट ईयर क्वेश्चंस का ज्ञान। इस जो ऑप्शंस है ये ए, ठीक है, स्टेटमेंट ए, दोनों कथन ए एवं कारण आर सत्य है, कथन ए कारण आर को स्पष्ट करता है। देखिए सीधी सी बात है कि अगर सूखा पड़ा होगा तो डेफिनेटली डेफिनेटली आपका एग्रीकल्चर का जो ग्रोथ रेट है वो नेगेटिव आया होगा। तो ट्वेंटी का जो ऑप्शन है वो मैं मारूंगा ए। आंसर की इसे चेक करते हैं तो इसका आंसर ए ही है, तो हमने बना लिया है ट्वेंटी। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू पे आते हैं। काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। मटासी मिट्टी के बारे में कौन सा कथन सही नहीं है? ये मिट्टी अधिकांशतः भाटा मिट्टी की अपेक्षा अधिक तथा कन्हार मिट्टी की अपेक्षा कम ऊंचाई पर पाई जाती है। देखिए जो मटासी मिट्टी है कुछ नहीं होती है, लाल पीली मिट्टी होती है। छत्तीसगढ़ का मैप अगर आप बनाएंगे तो कुछ इस प्रकार का मैप बनेगा। मैप हमेशा अच्छे से बनाइए क्योंकि अगर मैप अच्छा है तो मेंस के आंसर राइटिंग में काफ़ी अच्छा ऑप्शंस मिलते हैं आपको। तो ये देखिए कि जो भाटा मिट्टी है ना, लेटराइट सॉइल है, लगभग यहाँ पे है और ये पोर्शन जो है एट अ हायर एलिवेशंस पे है। और उसके बाद जो काली मिट्टी है, कन्हार मिट्टी है, वो लगभग इस एरिया में मिलते हैं, बालोद, दुर्ग वाले और रायपुर वाले के आउटर वाले रीजन में। तो जहाँ तक मुझे याद आ रहा है कि इतना ही है काली मिट्टी का जो एक्सपेंशन है वो। तो इसमें ये बोल रहा है कि ये मिट्टी अधिकांशतः भाटा मिट्टी की अपेक्षा अधिक तथा कन्हार मिट्टी की अपेक्षा कम ऊंचाई पर पाई जाती है। मुझे वाला स्टेटमेंट थोड़ा सा सही नहीं लग रहा है क्योंकि यहाँ पे मिल रहा है मटासी मिट्टी, ठीक है, या रेड येलो सॉइल, और लेटराइट मिट्टी मिल रही है ऊंचाई में, ठीक, और लेटराइट मिट्टी का जो दूसरा पार्ट है वो मिलता है शायद बस्तर में, थोड़े से रीजन में। तो ऐसा है दोस्तों कि जो नॉर्दर्न एरिया है और सदर्न एरिया है, ये थोड़ा सा हिली एरिया है और इनका जो एलिवेशन है प्लेन से तो डेफिनेटली हायर है। तो ऐसा कहना कि प्लेन का जो एलिवेशन है, प्लेन का जो एलिवेशन है वो नॉर्थ और साउथ छत्तीसगढ़ से ज़्यादा है, ये तो गलत होगा। तो मुझे नहीं लगता है कि पहला स्टेटमेंट सही है। दूसरा, ये मिट्टी कन्हार मिट्टी से कम उपजाऊ होती है, अ, शायद ये सही हो सकता है। इस मिट्टी में लोहे की मात्रा अधिक होती है, इसके बारे में बाद में बात करेंगे। इस मिट्टी में रेत की मात्रा अधिक होती है, इसके बारे में बाद में बात की जा सकती है। लेकिन जो फर्स्ट ऑप्शन है वो तो डेफिनेटली डेफिनेटली गलत है, क्योंकि एलिवेशन की जब बात आए तो सेंट्रल का जो एलिवेशन है वो नॉर्थ और साउथ छत्तीसगढ़ से तो कम ही है एंड सेंटर में ही ज़्यादा मिलती है लाल पीली मिट्टी। तो अगर जो सबसे गलत ऑप्शन है जो मैं चूज़ कर सकता हूँ वो तो ऑप्शन ए है। ऑप्शन बी सी डी में ना मैं एकदम क्लियर नहीं हूँ कि क्या है या नहीं है, लेकिन ऑप्शन ए में तो मैं डेफिनेटली क्लियर हूँ कि ये गलत है, तो इसका आंसर मैं लूँगा ए। आंसर की में देखते हैं क्या है ऑप्शन। 22 का लिया है A, yes it is correct. अब देख रहे हैं दोस्तों कैसे हमने आ, अभी तक लगभग पाँच क्वेश्चन अटेम्प्ट करें, उसमें मेरे दो सही हो गए हैं और तीन गलत हो गए हैं। जो तीन गलत हो गए हैं ना उसमें लगभग दो नंबर चले जाएंगे और जो दो सही मिल गए हैं उसमें लगभग चार नंबर आपको मिलेंगे। तो अभी भी हम लोग प्लस टू में चल रहे हैं। अब देखेंगे लास्ट तक ना किस प्रकार से इंप्रूव हो जाते हैं। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
निम्नलिखित में से कौन सा कौन से कथन सही है, कौन सा कथन सही है इसके बारे में पूछा जा रहा है। ठीक है, सतवाहना वंश की शक्ति क्षीण होने के बाद वाकाटक वंश ने अपने राज्य स्थापित किया। ये शायद मुझे पता नहीं, लेकिन देखते हैं। वाकाटक वंश का पहला राजा प्रवर सेन प्रथम हुआ, ये तो डेफिनेटली सही है। विंध्य शक्ति प्रवर सेन का पुत्र था। देखिए हरिराम पटेल जहाँ तक मेरे को याद आ रहा है वाकाटक वंश ऐसा था और यहाँ पे ऐसे टेबल दिए हुए थे और यहाँ राजा लोग का क्रोनोलॉजी दिया हुआ था। वहाँ पे मैंने विंध्य शक्ति या प्रवर सेन का पुत्र, ये तो मुझे याद नहीं आ रहा है कि सेकंड नंबर पे ये विंध्य शक्ति रहा हो, तो ये ऑप्शन को मैं थोड़ा सा ना गलत के साइड लेके चलूँगा। अब ऐसा है कि टू तो सही है, तो टू तो होना ही है, सही विकल्प चुनोगे तो टू तो रहेगा ही, टू तो ऑप्शन सी नहीं हो सकता, ऑप्शन डी नहीं हो सकता। अब बात फंस जाती है ए और बी में, और ए और बी में जो अलग से ऑप्शन है वो थ्री, तो हम लोग का थर्ड में डिसाइड करना पड़ेगा कि आंसर क्या है, विंध्य शक्ति प्रवर सेन का पुत्र था या नहीं। यहाँ आपने सॉल्व कर लिया तो ये क्वेश्चन बन जाएगा। देखिए ये जो टेबल के भरोसे में रहूँ तो जहाँ तक मुझे याद आ रहा है, विंध्य शक्ति तो हो सकता है उसका कुछ दूसरा नाम रहा होगा, लेकिन टेबल के हिसाब से इतना मुझे याद आ रहा है सेकंड नंबर पे विंध्य शक्ति तो मुझे याद नहीं आ रहा है कि इस, इस आ, नाम का कोई राजा रहा होगा, तो मान के चलूँगा ऑप्शन थ्री गलत है और मैंने ऑप्शन बी को टिक करना है, वन एंड टू, तो इसका आंसर मैं लूँगा बी। ठीक है, ट्वेंटी फोर का देखते हैं क्या है इसका आंसर। ट्वेंटी फोर का आंसर इन्होंने लिया है बी, जो कि मेरे हिसाब से सही है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। देख रहे हैं दोस्तों किस प्रकार से एलिमिनेट करते जा रहे हैं और हमको पता चलते जा रहा है कि हमारे मार्क्स बढ़ रहे हैं। The state government controls over urban local bodies, ठीक है, नगरीय स्थानीय निकाय, नगरीय स्थानीय निकाय अर्बन लोकल बॉडीज पर राज्य शासन द्वारा नियंत्रण किया जाता है। ये चीज दिए हुए हैं और नीचे दिए गए कूट में से सही उत्तर का चयन कीजिए, सही उत्तर का चयन कीजिए, ये पूछा जा रहा है। विधायी मामलों में होता है, यस, छत्तीसगढ़ पंचायती राज अधिनियम हो गया, या फिर नगर निगम के जो एक्ट है जो मुझे याद आ रहा है फिफ्टी फाइव या फिफ्टी सिक्स में है और एक सिक्सटी वन में है। तो सीधी सी बात है कि लेजिस्लेटिव मैटर्स में तो स्टेट गवर्नमेंट कंट्रोल कर सकती है। ठीक है, वित्तीय मामलों में देखिए, वित्तीय मामलों में आपने ना पढ़ा होगा कि कुछ जो उनका बजट सैंक्शन होता है ना, ये मेरे ख्याल से कुछ कमिश्नर या प्रशासकीय नियंत्रण से होता है और उसके बाद अगर कुछ टाइम लिमिट चले जाती है तो वो स्टेट गवर्नमेंट को रिफर होता है। इस प्रकार का क्लॉज हल्का हल्का मुझे याद आ रहा है। तो येस, वित्तीय मामलों में भी होता है। ठीक है, तो इससे आपको समझ में आ गया कि ए और बी तो साथ में आएंगे, तो ए और बी साथ में कहाँ है, एक ये वाले ऑप्शन में है और एक ये वाले ऑप्शन में। तो हम मान के चलते हैं कि बी और सी तो एलिमिनेट हो गया। सी कार्मिक मामलों में, कार्मिक मामलों का मतलब है ट्रांसफर चीज़ों का। तो आप देख सकते हैं कि जो राज्य शासन है उनका जो चयनित प्रतिनिधि है, चयनित सदस्य हैं उस पर्टिकुलर नगरीय निकाय के, उन पे तो नियंत्रण नहीं है, लेकिन इसका जो प्रशासकीय जो हेड होता है, जो कमिश्नर होता है नगर निगम का, उनका ट्रांसफ़र किया जा सकता है राज्य शासन के द्वारा, जो कि डिप्टी कलेक्टर के रैंक का ऊपर होता है। पहले ऐसा होता था कि वो आईएएस रैंक का होता था, लेकिन कुछ सालों से डिप्टी कलेक्टर और जॉइंट कलेक्टर रैंक के लोगों को भी बनाया जा रहा है। ये प्रशासकीय बात है। तो कार्मिक मामलों में भी लगभग इनका मुझे लगता है भागीदारी तो होती ही है। तो इसमें देखेंगे तो सी ऑप्शन भी सही आ रहा है, तो ये ए ऑप्शन भी एलिमिनेट हो गया, तो इसका आंसर आ गया डी। अब देखते हैं ट्वेंटी सिक्स का आंसर क्या है। यस, ट्वेंटी सिक्स का आंसर आ गया है डी, तो ये भी हमने सही से बना लिया इस पर्टिकुलर क्वेश्चन को। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, जो हमने जो, अ, कह सकते हैं कि कमज़ोर शुरुआत करी थी स्टार्टिंग में उन टफ क्वेश्चंस के कारण, वो अब देख सकते हैं कि धीरे-धीरे अब प्लस में जाने लग गया है। तो वही बात है दोस्तों, कभी भी ना हार नहीं मानना है लाइफ में कि जब आपको पता नहीं है कि उस पेपर में कौन से क्वेश्चन सही है कौन से क्वेश्चन गलत है, आप सिंपल टेम्परामेंट के साथ हर एक क्वेश्चन बनाते जाओ। नेक्स्ट आ गया है, ठीक है। In the following question there are two statements, one is labelled assertion and other is labelled reason. Assertion A, municipal corporation are formed in big cities having a definite area and population. ये ऑप्शन तो बिल्कुल सही है कि जो नगरीय निकाय है या फिर, अ, कैसे कह सकते हैं कि नगर निगम, ये ऐसे ही बड़े शहर जिनका डेफिनेट एरिया या पॉपुलेशन होता है वहां पे बनाए जाते हैं, बिल्कुल सही बात है। Urban administration of big cities are very complex in nature, ये भी सही बात है कि काफ़ी कॉम्प्लेक्स होता है क्योंकि उसमें आधा प्रशासकीय चीज़ें होती हैं और आधी राजनीतिक चीज़ होती है, एंड इनको, इनके अमेंडमेंट्स या फिर रिफॉर्म्स को लेके भी, भी कभी-कभी न्यूज़ में बात होती रहती है अक्सर साल में दो तीन बार। तो हम कह सकते हैं कि दोनों ऑप्शन सही है। अब दोनों ऑप्शन सही है तो हमको समझ में आ गया है कि ऑप्शन सी तो नहीं हो सकता, ऑप्शन डी नहीं हो सकता। हमको देखना है कि किस प्रकार से ये करेक्टली एक्सप्लेन कर रहा है नहीं कर रहा है। ठीक है, अब देखो इनको बिग सिटीज़ में क्यों बना रहे हैं, क्योंकि इनका एडमिनिस्ट्रेशन कॉम्प्लेक्स है नेचर में, तो सीधी सी बात है कि ये कहीं ना कहीं जम जाता है। देखिए इस प्रकार के जो क्वेश्चन जो आते हैं CGPSC में, मुझे लगता है कि यूजुअली अगर आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा है ना, तो इसका आप करेक्ट एक्सप्लेनेशन डाल दिया करो। अगर आपको ए और बी में कंफ्यूजन है ना, तो मोस्टली ऑप्शन ए डाल दिया करो कि ये करेक्ट एक्सप्लेनेशन है। जैसे कि हमने पहले देखा था इंक्लूसिव ऑप्शन वाला, वैसे यहाँ पर भी मेरा जो एक्सपीरियंस रहा है वो ये रहा है कि जो, अ, अगर एसर्शन रीज़न है और दोनों सही हैं और आपको समझ में नहीं आ रहा है कि उसका करेक्ट एक्सप्लेनेशन है या नहीं है, तो अगर जब तक डेफिनेटली गलत ना हो ना, आप ऑप्शन ए मार दिया करो। तो इसमें मैं मारूंगा ऑप्शन ए। तो यहाँ ट्वेंटी सेवन का आंसर मैं लूँगा ए। अब देखते हैं ट्वेंटी सेवन का आंसर आयोग ने क्या लिया। ट्वेंटी सेवन का आंसर भी आयोग ने ए लिया है, तो दैट इज करेक्ट. आ जाते हैं नेक्स्ट में, संविधान के सेवेंटी फोर्थ संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बयानबे में निम्न से किसका प्रावधान किया है? नगर पालिका समिति, वार्ड समिति, महानगर आयोजना समिति, जिला आयोजना समिति। देखिए ये थोड़ा सा टफ क्वेश्चन है, तो इस कैटेगरी को मैं, आ, टू मच इन डेप्थ वाले कैटेगरी में डाल के इस पर्टिकुलर क्वेश्चन को मैं एलिमिनेट, अ, अटेम्प्ट नहीं करूंगा। इसमें एलिमिनेट करना मेरे नॉलेज के हिसाब से तो पॉसिबल नहीं है, तो इस पर्टिकुलर क्वेश्चन को मैं छोड़ना ही सही समझूंगा। आप अटेम्प्ट कर सकते हैं अगर आपको पता है कुछ इसके बारे में तो। नीचे देखते हैं, जैसे वाला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन से कौन से युग में सही सुमेलित है? आ, तो इसमें दिया गया है कि rationalisation of panchayat statistic, Panchayat Raj training, working group of panchayat and cooperative, administrative arrangement for rural development and poverty elimination programme. देखिए ये जो पर्सनल्स है ना, इनमें से सिर्फ एक ही पता है मेरे को, जी वी के, जी के वी रॉय या जी वी के राव है मेरे ख्याल से, जहाँ तक मुझे याद आ रहा है, टाइपो हो गया होगा।
तो उनका भी क्या कंट्रीब्यूशन है मुझे नहीं पता है। तो that is, ये भी बहुत ही इन डेप्थ क्वेश्चन हो जाता है और मैं भी इसको अटेम्प्ट नहीं करूँगा दोस्तों, मैं इसको जाने दूंगा। नेक्स्ट ऑप्शन देखते हैं। नीचे दो वक्तव्य दिए गए हैं, एक को कथन ए और दूसरे को आर कहा गया है। देखते हैं यहाँ पे, in which of the following question are two statement. ठीक है, डिस्ट्रिक्ट जज is the highest judicial authority in the district. Yes, DJ सबसे highest judicial authority in the district होते हैं। The district जज has both judicial and administrative powers, he has also has supervisory powers over all subordinate courts in the district. देखिए सेकंड वाला जो पार्ट है ना, ये तो सही है कि अब वो जुडिशियल हेड है तो डिस्ट्रिक्ट में जितने भी सबॉर्डिनेट कोर्ट्स हैं उनका कंट्रोल तो उनके पास होगा ही, लेकिन जो, अ, रीजन का जो पहला लाइन है, judicial and administrative power बोन दोनों होते हैं या नहीं होते हैं, वो हमको देखना पड़ेगा। एडमिनिस्ट्रेटिव पावर किसमें हो सकता है इनका? एडमिनिस्ट्रेटिव पावर का उतना मेरे को सेंस तो नहीं आ रहा है कि किस सेंस में हुआ, कि जुडिशियल पावर तो डेफिनेटली है क्योंकि डिस्ट्रिक्ट जज है, जज है तो जुडिशियल पावर होंगे ही। एडमिनिस्ट्रेटिव पावर मुझे लगता है कि, अ, एडमिनिस्ट्रेटिव पावर उसमें हो सकता है कि अगर ये किसी, अ, किसी कमेटी वगैरह के एक्स ऑफिशियो कुछ मेंबर होल्ड करते हैं या मेंबरशिप होल्ड करते हैं तो हो सकता है वहाँ पे उनके पास एडमिनिस्ट्रेटिव पावर होती होंगी। तो ऐसा कह देना कि इनके पास ज़ीरो एडमिनिस्ट्रेटिव पावर है तो ये कहीं ना कहीं गलत हो जाएगा। तो इसको हम लोग एज्यूम करके चलते हैं कि सही है कि ये जुडिशियल और एडमिनिस्ट्रेटिव पावर दोनों होते होंगे। ठीक है, तो असर्शन और रीज़न दोनों ठीक है। Is the highest judicial authority in district, कैसे पता चलेगा कि इनके पास सुपरवाइजरी पावर होते हैं सब सबॉर्डिनेट कोर्ट्स को कंट्रोल करने के डिस्ट्रिक्ट में। तो जहाँ ए असर्शन और रीज़न ये दोनों तो हमको सही प्रतीत हो रहे हैं, लेकिन अगर आपको कंफ्यूजन है कि ये सही एक्सप्लेनेशन है या नहीं, तो आप इस प्रकार से इसको डिबेट कर सकते हैं कि highest judicial authority in district है, कैसे पता चल रहा है? वो ऐसा पता चल रहा है कि सुपरवाइजरी पावर है इनके पास सारे सबॉर्डिनेट कोर्ट्स के लिए। तो दोस्तों ये एक पर्टिकुलर चीज़ है जिसमें हम लोग मान सकते हैं कि ये असर्शन रीज़न दोनों सही हैं और असर्श और रीज़न जो है वो सही एक्सप्लेनेशन है असर्शन का। ठीक है, तो इसका आप आंसर डाल दीजिए ऑप्शन ए। अब देखते हैं दोस्तों ट्वेंटी थर्टी वन का ऑप्शन क्या है। यस, थर्टी वन का भी आंसर इन्होंने ए लिया है CGPSC ने, तो यहाँ पे हम लोग इस पर्टिकुलर क्वेश्चन को सही कर चुके हैं। अब देखते हैं यहाँ पे राज्य शासन के कार्यों की प्रक्रिया के सिद्धांतों का निर्माण करने वाली क्या लिखा हुआ है, शाखा कुछ तो है। The main force forming the principles of the procedure for the work of state government is. देखिए इसमें अगर ऑप्शन एलिमिनेट करेंगे ना, सिद्धांत की बात हो रही है, सिद्धांत, तो सीधी सी बात है मंत्री तो नहीं करेंगे, मुख्यमंत्री भी नहीं करेंगे। ऑप्शंस है ये दो ऑप्शंस में टिके हुए हैं, या तो योजना आयोग करेगा या तो सचिवालय करेगा। तो आपको जो हरिराम पटेल है उसका पहला पेज में आप पढ़ेंगे या दूसरे पेज में पढ़ेंगे तो आपको पता होगा कि नीति निर्माण का काम जो होता है वो सचिवालय का होता है। तो सीधी सी बात है कि कार्यों की प्रक्रिया के सिद्धांत ये सेक्रेटेरिएट डिसाइड करेगा। इसका ऑप्शन मैं लूंगा डी। मैं पर्टिकुलर इस क्वेश्चन का आंसर डी मारता और थर्टी टू का आंसर भी लिया गया है डी। तो yes, we have successfully attempted this question. नीचे देखते हैं, इन द फॉलोइंग क्वेश्चंस दो स्टेटमेंट है। असर्शन क्या कह रहा है? The courts are barred from inquiring into the advice rendered by the minister to the governor. तो ये बात तो बिल्कुल सही है कि कोर्ट उसमें ज़्यादा टीका टिप्पणी नहीं कर सकते कि मंत्री जो हैं वो क्या एडवाइस दे रहे हैं, क्या सजेशंस दे रहे हैं गवर्नर को। दूसरा है there is no provision in the Indian constitution for the system of legal responsibility of the minister in the states. जहाँ तक मुझे याद आ रहा है दोस्तों कि हमेशा जो है कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी की बात आती है, जो मिनिस्टर होता है वो पर्सनल लेवल पे बिल्कुल भी लीगली लायबल नहीं होता है अपने, अ, मिनिस्ट्रियल एक्शंस के लिए। तो रीज़न are भी सही है। अब देखते हैं, अ, जो रीज़न है वो असर्शन का सही एक्सप्लेनेशन है या नहीं। तो देखिए जब ये लीगली रिस्पॉन्सिबल नहीं है तभी तो कोर्ट्स बार्ड हैं from enquiring into the advice. तो ये अगर आपको कंफ्यूजन हो रहा है तो वंस अगेन जो मैंने आपको फंडा दिया है, जब आपको समझ में ना आए कि असर्शन रीजन दोनों सही होने के बाद एक दूसरे का सही एक्सप्लेनेशन है या नहीं, तो आप इसको टिक कर दिया करो ऑप्शन ए। ठीक है, तो इसका आंसर मैं ऑप्शन ए मारूंगा। अब देखते हैं CGPSC ने इसका आंसर क्या लिया है। यस, CGPSC ने भी 33 का ए लिया है, तो यहाँ पे भी हमारा जो पर्टिकुलर एलिमिनेशन है वो वर्क कर गया है। अब देखते हैं छुरी की पहाड़ियों का अधिकांश भाग किस जिले में वितरित है। ये तो स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन है, इसमें एलिमिनेट करने की जरूरत नहीं है, लेकिन आपको पता है कि छुरी मतरिंगा की पहाड़ी तीन जगह जाती है। जहाँ तक मुझे याद आ रहा है एक सरगुजा में है, कोरबा में है और थोड़ा सा रायगढ़ में जाती है। तो मुंगेली में तो नहीं है, लेफ्ट में है, कबीरधाम में भी नहीं है, लेफ्ट में, बिलासपुर भी नहीं है, लेफ्ट में। इसका आंसर आएगा ए कोरबा। तो 34 का ए कोरबा हमने सॉल्व कर लिया है एंड आयोग ने भी इसका आंसर ए लिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। चलो खनिज भंडार एवं क्षेत्र को सुमेलित कीजिए। जो हीरा है वो जांगड़ा क्षेत्र में है, 2 में आ गया। चूना पत्थर झीपन में है, 3 में आ गया। तो देखो 2 3 का सीरीज कहाँ बन रहा है, 2 3 का सीरीज यहाँ बन रहा है, इसको हटाओ, ऑप्शन आ गया सी। तो मैं हमेशा ऐसे ही करता था, ये जो सीरीज था इसी को देखता था और बाकी इनको पढ़ने की जरूरत भी नहीं है, यहाँ से बन जाया करता था। 39 का ऑप्शन लिया है मैंने सी और आयोग ने भी आंसर लिया है इसका सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित जनौला का उत्तर बताइए। बिना पंख के सुनना उड़ी चलत आकाश, रूप रंग इनके नहीं, मरे ना भूख प्यास। तो बिना पंख के सुनना बोलोगे ना तो यहाँ पे ऑप्शन देते हैं पतंग, पवन, आत्मा, जीवात्मा, सूरज। तो पवन और सूरज तो नहीं हो सकता, पतंग हो सकता है और आत्मा हो सकता है। रूप रंग इनके नहीं, मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज इस क्वेश्चन में सॉल्व करने लायक है ये है कि रूप रंग इनके नहीं। तो देखिए पतंग का तो रूप रंग होता है, और अगर आप ऑप्शन सी देखेंगे तो उसमें जो एलिमिनेशन के अस्त्र शस्त्र वाले टिप में मैंने आपको जो बताया है that is कि आत्मा और जीवात्मा, देख रहे हैं ये अलग से हटके देख रहा है, इसमें ओवर एक्सप्लेन्ड है, कि ये क्या कर दिया है, इसको ब्रैकेट में कर दिया है। जब भी कोई ब्रैकेट लगा हो, स्लैश लिखा हो, तो यूजुअली वही आंसर होता है। तो रूप रंग इनके नहीं तो पतंग का तो रूप रंग, रूप रंग होता है। और, और इसके अलावा जो फर्दर क्लू मिल सकता है इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में वो ये है कि आत्मा और जीवात्मा वाला जो सेट है that is अलग से लिखा हुआ है, ओवर एक्सप्लेन्ड है, तो मोस्ट ऑफ the time इसका ऑप्शन होगा सी। मैं इसका आंसर सी डालता। 41 का जो आंसर है वो भी लिया गया है आयोग के द्वारा C. Yes guys we are right. And ये जो क्वेश्चन है ना जनौला, ये अगर आपने नहीं भी पढ़ा है, दिमाग नहीं भी लगाया है ना, तो पहेली टाइप का ये सॉल्व हो सकता है ऑप्शन देख के। तो ये लप्पे नंबर थे और जिस प्रकार से कट ऑफ गया है 78 से 83, I think you guys were very lucky कि इस प्रकार के टफ एग्जामिनेशन में इतने, अ, कह सकते हैं कि not so knowledge intensive question पूछे गए थे जिसमें आपको रटने की ज़रूरत नहीं थी, सिंपल लॉजिक से भी बन सकते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सही तीन तिखार महाविचार। देखिए इसका जो आंसर है वो तो सही है, इसका नाम तो अंत-, अंतिम निर्णय विनय कुमार पाठक से पढ़ लेंगे तो समझ में आ जाएगा ये। उसके बाद देखते हैं फुठा करम के फुठा दोना पेज गवागे चारों कोना। ठीक है, इस फुठा करम के फुठा दोना, ठीक है, ऑप्शन क्या है? निशक्त होना, अभागे को सहारे ना मिलना, लापरवाह होना, अंधा होना। अब देखो इसमें एलिमिनेट कैसे करेंगे। अंधा होना, निशक्त होना, इसमें दाव पत्ती आ जाएगी क्योंकि कोई आदमी अंधा है तो डेफिनेटली वो निशक्त है। तो ए और डी इनमें से अगर एक भी ऑप्शन लोगे तो ए वाले जो लेंगे वो वाले डी वाले पे आपत्ति करेंगे, जो डी लेंगे वो ए पे आपत्ति करेंगे। तो आप देख सकते हैं कि ये दोनों तो डेफिनेटली नहीं है ऑप्शन। तो ए को हमने काट दिया, डी को काट दिया। अब इसके बाद क्या है, फुठा करम के फुठा दोना। तो इसमें यही है कि अभागा, फुठा करम मतलब बैड लक हो सकता है या फिर कह सकते हैं कि बुरी किस्मत। ठीक है, तो इसी को अभागे को सहारा ना मिलना ही होना चाहिए क्योंकि पेज गवागे चारों को ना उसी सेंस में जा रहा है। तो इसका ऑप्शन मैं लेता बी और 43 का आंसर है बी, तो आयोग ने भी इसका आंसर लिया है बी। नेक्स्ट देखते हैं जो हमको देखना चाहिए। Question number, yes, this this is very very interesting question, एकदम शेरलॉक होम्स वाला क्वेश्चन है। निम्न काव्यांश किस गाथा से उद्गृत है? बड़ सत सईताधारी लक्ष्मण जति जोगी, लक्ष्मण जति जोगी, बारह बरस जोग करे रे भाई, बारह बरस जोग करे रे भाई, सात दोरा के भोजन पका के, बिन जोते के जमीन के चाउर, हरी मुंगन के दार पकाई, बिगन सिकुन के पत्री बना के। ठीक है, तो इसमें जो कीवर्ड है ना, पहला तो ये है कि लक्ष्मण इन्वॉल्व है इसमें, दूसरा बारह बरस की बात हो रही है, वनवास वाले पीरियड की बात हो रही है। तो अगर आप पेपर सिक्स पार्ट थ्री छत्तीसगढ़ का जो फोक लिटरेचर है या लोक गाथाएं हैं, लोक साहित्य है, उसमें कुछ कुछ स्टोरीज है जो दी गई हैं, जो पूछी जाती हैं। कुछ स्टोरीज हो सकती है जैसे अहिमन रानी। अहिमन रानी की स्टोरी में ये होता है कि जहाँ तक मुझे याद आ रहा है कि अहिमन रानी का पति बन के एक राक्षस आता है, फिर उनसे उसका जो बच्चा होता है उसका एक्सेप्टेंस नहीं मिलती है, तो ये शायद अहिमन रावणी की थीम है। फूल कुंवर, ये ऐसी स्टोरी है जिसमें जो मुगल राजा है वो लड़ाई करने आते हैं और उसमें फूल कुंवर खड़ी होती हैं अपने पिता की जगह और बड़ी वीरता से लड़ती हैं उनसे। साथ ही साथ एक और है फूल बासन, ठीक है। फूल बासन में ऐसा होता है कि सीता जी को एक फूल पसंद आ जाता है और फूल शेप शिफ्टिंग एक कन्या होती हैं और उनको ढूंढते हुए लक्ष्मण कई दिनों तक कई ऋषि मुनियों की तपस्या करके उनका राज जाना चाहते हैं कि उस फूल को वो किस प्रकार से अपने भाभी के लिए, सीता माता के लिए लेके आते हैं। तो ये जो है ना स्टोरी, ये है फूल बासन की कथा। अगर लक्ष्मण बोल रहा है और बारह बरस बोल रहा है तो कहीं ना कहीं ये फूल बासन की कथा की तरफ जा रहा है पर्टिकुलर ऑप्शन। कंवला रानी, अहिमन कईना, फूल कुंवर, फूल बामन। देखिए छत्तीसगढ़ में ऐसा होता है कि थोड़ा सा ना फोनेटिक्स का खेल होता है, जो बासन है उसको कई लोग बामन बोल सकते हैं। तो इसका जो आंसर है, मोस्ट प्रोबेबल आंसर, अगर आपको तुक्का मारना है, मैं तो पक्का मारता, मैं इसका आंसर डालता डी। और इसका अगर आंसर देखें कि आयोग ने इसका आंसर क्या लिया है, तो यस, आयोग ने भी इसका आंसर लिया है डी। तो हमने एक बार फिर से सही लॉजिक बढ़ा के इस पर्टिकुलर क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर लिया है। क्वेश्चन नंबर 47 देखते हैं। मुख्यमंत्री वृक्षारोपण प्रोत्साहन योजना के संबंध में इस योजना की शुरुआत 1 जुलाई 2021 से की गई थी। इस योजना के क्रियान्वयन के लिए गठित राज्य स्तरीय अनुश्रवण समिति का अध्यक्ष पीसीसीएफ है। इस योजना के तहत वृक्षारोपण होती हाईटेक नर्सरी की स्थापना हेतु काम्पा फंड का उपयोग किया जाता है। देखिए दोस्तों, वृक्षारोपण प्रोत्साहन योजना जहाँ तक मुझे याद आ रही है, ये मेरे सिलेक्शन की बात का है तो इतना डिटेल तो मुझे नहीं पता है, तो मेरे ये स्कोप के बाहर है, तो मैं इसको छोड़ना पसंद करूँगा। तो ये वाला ऑप्शन मैं अटेम्प्ट नहीं करूँगा क्योंकि इसके अंदर क्या है ना, ये I am not so sure about it, और इसकी डेट भी मुझे नहीं पता है, तो तीनों ऑप्शन मुझे नहीं पता है, तो I will prefer not attempting this particular question. ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट वाला क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? इसका जो कीवर्ड है ना वो ये है, नहीं है। नहीं है वाले में देखते हैं, जो संस्कार अभियान है ना, जहां तक मुझे याद आ रहा है ये महिला एवं बाल विकास का है। ठीक है, मुख्यमंत्री स्वावलंबन योजना पंचायत एवं ग्रामीण विकास विभाग से है क्या? I don't think so. जो सुपोषण अभियान है ना वो डेफिनेटली महिला एवं बाल विकास विभाग का है। तो अगर पूछ रहा है सुमेलित नहीं है तो ऑप्शन थ्री तो सही है, तो थ्री ऑप्शन वाले जितने ऑप्शन है ना वो तो गलत होंगे। ठीक है, तो थ्री सही है और पूछा है सुमेलित नहीं है, तो ऑप्शन ए कट गया, सी कट गया, डी कट गया, we are left with option B, तो इसका आंसर आ जाएगा बी। आयोग ने इसका आंसर क्या लिया है दोस्तों देखते हैं, 49 का बी लिया है। Yes, we have once again कह सकते हैं कि हमने सही बना लिया है इन क्वेश्चंस को। आगे देखते हैं दोस्तों, question number fifty, question number fifty आते हैं। छत्तीसगढ़ आर्थिक सर्वेक्षण 2020-21 के अनुसार निम्नलिखित जिलों की महिलाओं की साक्षरता दर के संदर्भ में घटते क्रम में सजाएँ। चलो दोस्तों, इसको बहुत ही बेहतरीन तरीके से करते हैं। नारायणपुर दिया हुआ है, ठीक है, नारायणपुर दिया हुआ है और घटते क्रम में करना है महिला की साक्षरता दर में। तो एक बात तो पक्की है कि नारायणपुर लास्ट में आएगा, ठीक। तो ऑप्शन सी कर गया, ऑप्शन डी कट गया। अब यहाँ पे बात जो फंस रही है वो फंस रही है ए और बी में कि सबसे अच्छी फीमेल लिटरेसी कोरबा में है या राजनांदगांव में। दोस्तों इंदिरा, इंदिरा आवासीय बालिका छात्रावास, मेरे ख्याल से यही कुछ नाम है उसका, अभी मैं एग्जैक्टली रिकॉल नहीं कर पा रहा हूँ। जो Indira residential, Kasturba Gandhi, yes, Kasturba Gandhi residential schools होते हैं फीमेल्स के लिए, वो कौन से डिस्ट्रिक्ट में खोले जाते हैं दोस्तों? ये ऐसे डिस्ट्रिक्ट में खोले जाते हैं जहाँ पे जो फीमेल लिटरेसी है वो national level of female literacy के नीचे है। और जहाँ तक मुझे याद आ रहा है, जब 27 जिला हुआ करते थे उस समय चार जिले, चार जिले ऐसे थे इनमें खोले नहीं गए थे। तो ये उस टाइम के इकोनॉमिक सर्वे के हिसाब से जिस, जिस टाइम में मैं दे रहा था एग्जाम, तो 23 जिले में खुले हुए थे। तो अगर आप छत्तीसगढ़ के मैप को देखेंगे और फीमेल लिटरेसी की बात करेंगे, ठीक है, छत्तीसगढ़ का मैप मान लो लगभग ऐसा अगर ड्रॉ कर लेते हैं हम लोग, ठीक है, तो ये जो बेल्ट है ना दोस्तों, ये रायपुर, दुर्ग, बालोद और राजनांदगांव, ये चार ऐसे डिस्ट्रिक्ट थे जिनमें जो कस्तूरबा गांधी आवासीय विद्यालय जो बालिकाओं के लिए था, जो ड्रॉप आउट बालिकाओं के लिए था, जो पढ़ाई छोड़ चुकी हैं, वो यहाँ पर खोले नहीं गए थे। यहाँ पे साक्षरता का जो स्तर है वो राष्ट्रीय स्तर से ऊपर था। तो सीधी सी बात है, राजनांदगांव की बात आ रही है तो राजनांदगांव में female literacy must be higher than Korba, तो Rajnandgaon is the right answer. और इसमें मैं ऑप्शन बी को सिलेक्ट करता और आयोग ने इसका आंसर लिया है, यस, आयोग ने भी इसका आंसर लिया है बी दोस्तों। तो दोस्तों आप देख सकते हैं किस प्रकार से, अ, एलिमिनेट करने के लिए मैं दुनिया भर का कोई भी चीज़ को कहीं भी जोड़ रहा हूँ। किस प्रकार से मैं इकोनॉमिक सर्वे के जो कल्याणकारी योजना है, जो कि हो सकता है शिक्षा वाला चैप्टर, जो कि थर्टीन्थ या फोर्टीन्थ नंबर का चैप्टर होता है इकोनॉमिक सर्वे में, मैंने वहाँ से उस फैक्ट को खींच के ले आया और उसको इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में फिट कर दिया। दोस्तों ये जो स्किल है ना, इसका मतलब ये नहीं कि मैं बहुत ही सुप्रीमली टैलेंटेड हूँ या फिर बहुत ज़्यादा दिमाग है मेरे पास, ऐसा कुछ भी नहीं है दोस्तों। It just that कि I am not ready to give up उस क्वेश्चन पे। वो क्वेश्चन इतना सिंपल सा है, सिंपल से स्टेटमेंट दिए हैं, I will not be giving up on that question, I am very very sure. तो अगर मन में ऐसा जज्बा है ना कि इस क्वेश्चन में कुछ ना कुछ तो लॉजिक मिल जाए। एक ना जिद में अंतर होता है और एक लॉजिकल जिद में अंतर होता है। जो जिद होता है ना वो ऐसा होता है, नहीं मेरे को अटेम्प्ट करना ही है, पिछले बार डेढ़ सौ गया था कट ऑफ, मेरे को डेढ़ सौ लाना ही है। और एक लॉजिकल जिद ये होता है कि यार इसमें ऐसा कुछ फैक्ट कनेक्ट करते बन रहा है क्या मेरे को, एक बार और सोचता हूँ, एक बार और सोचता हूँ, एक बार और सोचता हूँ, ठीक है। तो जैसे आप round one, round two, round three, round four आएंगे ना पेपर को बनाते हुए, तो आपको रियलाइज होगा कि ये सब चीज़ें अचानक से क्लिक कर जाती हैं। मेरे दिमाग में क्लिक कर गया ये क्वेश्चन, मैंने बना लिया। हर इंडिविजुअल डिफरेंट होता है, हो सकता है आप लोगों में से भी, आप लोगों में से भी हो सकता है कि किसी ने कोई दूसरे क्वेश्चंस में इस प्रकार का लॉजिक लगा दिया हो जिसको मैं नहीं सोच पा रहा हूँ। तो दोस्तों हर इंडिविजुअल जो होता है वो यूनिक होता है एंड उसका जो चीज़ों को डील करने का तरीका होता है दोस्तों वो भी यूनिक होता है। मैंने इस क्वेश्चन में, अ, इसको कनेक्ट कर दिया है कस्तूरबा गांधी आवासीय विद्यालयों से, तो यहाँ पे क्वेश्चन बन गया। हो सकता है किसी और क्वेश्चन में जिसमें मैं नहीं सोच पा रहा हूँ उसमें आपने कुछ बहुत अच्छा लॉजिक लगा के वहाँ पे कनेक्ट कर दिया होगा। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कैसे हमने सॉल्व किया है। CGPSC 2021 का छत्तीसगढ़ पोर्शन है वो हो चुका है। अब चलते हैं जो सबसे बड़ा मॉन्स्टर रहा है CGPSC के एग्जामिनेशन में, that is India GS की बातें करते हैं दोस्तों। यहाँ पे हमने सॉल्व कर लिया है, इसमें ओवरऑल कितने क्वेश्चंस हमने अटेम्प्ट किए हैं देखते हैं, लास्ट में देखेंगे एक साथ। अभी हम लोग चलते हैं इंडिया जीएस वाले पोर्शन के पास। आशा करता हूँ दोस्तों इस वीडियो को आप लास्ट तक देखेंगे, अभी सिर्फ आधे ही पहुंचे हैं। अगर आपको लग रहा है कि आपको इसको समझने में दिक्कत हो रही है तो इसको पॉज कर दीजिए, अगले दिन देख लीजिएगा। लेकिन चूंकि मेरे पास टाइम अभी लिमिटेड होता है मेरे जॉब के कारण, I try my level level best to bring you all the videos and to share my knowledge and gift. तो ये पर्टिकुलर चीज़ें दोस्तों मैं करता हूँ। प्लीज़ इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, क्योंकि एक बार आपने ये चीज़ समझ ली तो बिना एफर्ट के नंबर बढ़ने चालू होंगे। And that is I think one of the smartest thing that you can do in CGPSC prelims right now. Chhattisgarh का पोर्शन हो चुका है, चलिए चलते हैं इंडिया वाले पोर्शन में। दोस्तों एक क्वेश्चन है जो CGGS का छूट गया है। इंडिया जीएस में जाने के पहले हम लोग को इसको सॉल्व करना चाहिए। वैसे तो ये पॉलिटी का क्वेश्चन है जो इंडिया जीएस CGGS में कहीं भी पूछ लेता तो हमको तो आंसर देना ही पड़ता, लेकिन इस प्रकार के जो क्वेश्चन है ना, ये वाला क्वेश्चन पर्टिकुलरली ब्यूटीफुल इसलिए है क्योंकि इसमें जो फैक्ट्स पूछे गए हैं ना, अगर आप उसको ऊपर ऊपर से देखेंगे आपको लगेगा कि ये छोड़ देने वाला क्वेश्चन है, ठीक है। इसमें जो क्वेश्चन पूछ रहा है वो ऐसा है, match the articles related to the state legislature, ठीक है। इसमें पूछ रहा है constitution of legislature in state, the speaker and deputy speaker of the legislative assembly, salaries and allowances of members, definition of money bill. जो लास्ट क्वेश्चन था उसमें हमने कस्तूरबा गांधी आवासीय विद्यालय को कनेक्ट कर दिया था उस पर्टिकुलर क्वेश्चन से। इस वाले क्वेश्चन में मैं पंचायती राज कनेक्ट करूंगा। कैसे? आर्टिकल 243 में पंचायती राज इंस्टीट्यूशन है, ए से लेके जहां तक मुझे याद आ रहा है, आ, मुझे याद नहीं है ए से लेके कहाँ तक है, लेकिन 243 ए है वो क्या बोलता है कि जब भी इस प्रकार के इंस्टीट्यूशंस या फिर कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज़ के बारे में बात होती है तो हमेशा जो स्टार्टिंग वाला जो आर्टिकल होता है वो एकदम बेसिक फंडामेंटल चीज़ स्टैब्लिश करता है। फॉर एग्जांपल अगर हम लोग एग्जीक्यूटिव की बात कर रहे हैं तो सबसे पहले प्रेसिडेंट को वो बताएगा कि हमें कि देश में एक प्रेसिडेंट होना चाहिए, उसके बाद वो बताएगा उसका इलेक्शन, उसके बाद उसका बताएगा कि इसका ओथ कैसे होता है, उसका बताएगा उनके पावर्स क्या होती है, फिर उनके जो रिलेशन है काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के साथ उनके बारे में चर्चा होगी। तो कॉन्स्टिट्यूशन आप पढ़ेंगे, बेयर एक्ट पढ़ेंगे तो कहीं ना कहीं एक एक रफ सेंस आता है कि अगर कोई भी कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी के बारे में चर्चा हो रही है आने वाले 20-25 आर्टिकल्स में, तो सबसे पहला जो आर्टिकल होता है उससे रिलेटेड, ठीक है, वो उस पर्टिकुलर कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी को स्टैब्लिश करता है, ठीक है। फॉर एग्जांपल अगर पंचायती राज इंस्टीट्यूट की बात हो रही है तो आर्टिकल 243 ए ये कहता है कि प्रत्येक ग्राम में ग्राम सभा होगी, ठीक है। उसके बाद ऑप्शन बी में जहाँ तक मेरे को लगता है ग्राम सभा के गठन के बारे में बताता है। ऑप्शन सी में भी आ, कुछ कुछ बताता है, वो याद नहीं आ रहा है मुझे अभी डेफिनेटली, लेकिन 243 ए बोलता है कि प्रत्येक ग्राम में ग्राम सभा होगी। तो जो कोई भी अगर कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी के बारे में अगर चर्चा हो रही है आने वाले 10-15 आर्टिकल्स में, तो जो पहला आर्टिकल होता है that is definitely definitely उस कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी को स्टैब्लिश करता है, उसको बोलता है कि ये पर्टिकुलर बॉडी होगी। तो अगर आप इसमें देखेंगे इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में, तो अगर इसमें ध्यान से देखेंगे ना, तो यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ लेजिस्लेशन स्टेट्स पूछ रहा है, फिर यहाँ पे स्पीकर की बात हो रही है या सैलरीज की बात हो रही है, मनी की बात हो रही है। तो आपको इतना तो लॉजिक लग जाएगा कि जैसे 243 ए में हमने ग्राम सभा स्टैब्लिश करी थी, फिर उसके बारे में बताया था, तो सबसे कम नंबर वाला आर्टिकल होगा या सबसे स्टार्टिंग का आर्टिकल होगा वो इस लेजिस्लेचर को कॉन्स्टिट्यूट करेगा। तो यहाँ पे जो सबसे कम नंबर वाला जो आर्टिकल है दैट इज आर्टिकल 168, तो यहाँ का ऑप्शन आएगा 3। ए का 3 कहाँ पे दिया हुआ है, सिर्फ एक ऑप्शन है, तो इनको आप हटा दीजिए, इसका आंसर आएगा सी। तो 29 का आंसर मैं देखता हूँ, 29 का भी आंसर लिया गया है सी। तो दोस्तों आप देख सकते हैं किस प्रकार से सिंपल सा लॉजिक यूज करके once again we have solve the question. चलिए इंडिया जीएस वाले पोर्शन में आते हैं। आज का वीडियो बड़ा हो रहा है, मुझे पता है आप लोगों का ध्यान बिल्कुल नहीं लग रहा होगा, but this is how life is. ऐसे टाइम पे आपको पुश करना पड़ेगा। आ, इसको मैं ट्राई करूँगा कि किसी ऐसे टाइम पे डालूँ जहाँ पे आप लोग ज़्यादा बिजी नहीं होंगे अकेडमिक से रिलेटेड। वैसे भी दिवाली वाला सीज़न है एंड इतना बड़ा मैंने वीडियो डाल दिया, तो इसके बाद सब छोटे-छोटे वीडियो ही डालूंगा मैं, क्योंकि फेस्टिव सीज़न है तो मैं भी थोड़ा सा बिजी रहूँगा घर में। एंड ऑफ कोर्स पहली दिवाली है जॉब लगने के बाद, तो it will be special at home. तो चलिए देखते हैं यहाँ पे क्या है। यस, क्वेश्चन नंबर 51 में आ जाते हैं, इंग्लिश वाले पार्ट सॉल्व करते हैं। मेरा तो हमेशा से एक ही फंडामेंटल रहा है कि सी जी जी एस के जो क्वेश्चन है उसमें हिंदी वर्जन पढ़ना है और इंडिया जी एस के जो क्वेश्चन है उसमें दोनों वर्जन पढ़ने हैं। देखते हैं, choose the correct option after reading the following statement. Correct. In 1907 Congress annual session was presided by Rash Behari Ghosh. सही है। In this session Congress was divided into two groups, moderates and extremists. Surat split बोलते हैं, ये भी सही है। In Congress annual session of 1916 two groups got united. This session was presided by S P Sinha. ये डेफिनेटली गलत है क्योंकि वो ए सी मजुमदार था। तो स्टेटमेंट 3 जहाँ जहाँ सही बोल रहा है उसको हटा दो, ठीक है। बच गया ऑप्शन बी और सी, तो 1 और 2 तो सही है और तीसरा फॉल्स है, तो इसमें आ जाएगा ऑप्शन सी। तो इसका आंसर आ गया सी। 51 का मैंने आंसर किया है सी, इसका आंसर आयोग ने लिया है, यस, आयोग ने भी इसका आंसर लिया है सी। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, ठीक है। 52 नंबर के क्वेश्चन में आते हैं। 52 में बोल रहा है कि अखिल भारतीय जनगणना का प्रथम प्रयास 1871 में किया गया था, ये गलत है, 1872 में हुआ था लॉर्ड मायो के द्वारा। सही विकल्प का चुनाव बोल रहा है। सन इक-, 1881 में दशकीय जनगणना एक नियमित व्यवस्था बन गई, यस। उन्नीस सौ उन्नीस सौ चालीस के बीच में 40 साल के दरमियान शहरी आबादी पूरी आबादी का 10% से बढ़कर 18% हो गई है। इसके बारे में मेरे को पता नहीं है, मेरे को पता है कि ऑप्शन 1 डेफिनेटली गलत है, तो ऑप्शन 1 जहाँ जहाँ भाई सही बोल रहा है उसको हटा दो, ये गलत हो गया, ये गलत हो गया। केवल 2 सही है, केवल 3 सही है, तो उसमें पता है कि 2 तो डेफिनेटली सही है, तो इसका आंसर हम लोग जाएँगे सी। 52 का आंसर मैंने डाल दिया है सी एंड 52 का आंसर है सी, यस, इसको भी हमने बना लिया है। नेक्स्ट देखते हैं 53, राज्य पुनर्गठन आयोग 1953 के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार करते हुए सही विकल्प चुनिए। उपरोक्त में से कौन सा कथन सही है? जस्टिस फजल अली, के एम पनिकर, हृदयनाथ कुंजरू इसके सदस्य थे, ये बात तो सही है। आयोग ने बम्बई और पंजाब के विभाजन का समर्थन किया, I am not pretty sure, इसके बारे में तो मैंने नहीं पढ़ा है। संसद के पास राज्य पुनर्गठन कानून 1956 के तहत 14 राज्य और 6 केंद्र शासित क्षेत्र बनाए। देखिए ये ऑप्शन मेरे को सही लग रहा है। तो इसमें ना जो सेकंड वाला है बॉम्बे और पंजाब के विभाजन का समर्थन किया, ये तो आ, मैंने पढ़ा नहीं है लक्ष्मीकांत में, तो इस ऑप्शन को अगर पॉलिटी के मैं आपको बात करूँ तो पॉलिटी में जो CGPSC का जो नेचर रहा है वो ये है कि हमेशा यूनिक क्वेश्चन पूछते हैं, मल्टीपल स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन पूछते हैं। एंड मेन एक्सपीरियंस रहा है कि अगर एक्सक्लूसिवली वो चीज़ लक्ष्मीकांत में नहीं लिखी है तो उस ऑप्शन को अगर आप गलत लेके चलेंगे तो आपका आंसर सही होने के बहुत चांसेस रहते हैं 95% CGPSC में। तो मैंने ये वाला पोर्शन पढ़ा है स्टेट का रीऑर्गेनाइजेशन वाला, लेकिन उसमें बॉम्बे और पंजाब का विभाजन का समर्थन अगर किया होता तो बहुत बड़ा और रिपीटेड पॉपुलर क्वेश्चन होता। तो अगर इन्होंने नहीं किया है तो मुझे नहीं लगता है कि इन्होंने रिकमेंड किया है। तो ऑप्शन 1 और 3 सही होंगे, तो इसका आंसर ले लेता हूँ मैं डी। 53 का आंसर मैं ले रहा हूँ डी, एंड इसका आयोग ने भी आंसर लिया है डी, तो येस it is correct.
नेक्स्ट लेते हैं। Yes, which is not true about the forty fourth constitutional amendment. This amendment was brought by Janata government, नहीं पता भाई, question mark. With this constitutional amendment changes in forty second constitutional amendment was made. Yes, ये हो रहा था कि उस समय कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस चल रहा था। Through this amendment, first time it was made clear in constitution that president cannot act against the advice of council of ministers. Yes, इसमें बताया गया फोर्टी सेकेंड और फोर्टी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के थ्रू। ये भी ऑप्शन सही लग रहा है मुझे। As per this amendment, president can return the advice of council of minister for reconsideration as many time as he wants till he is satisfied. देखिए ये ऑप्शन गलत है। अगर ऐसा होता ना तो देश में ना अगर प्रेसिडेंट और जो रूलिंग पार्टी है, स्पेशली तब जब रूलिंग पार्टी चेंज हो गई है, दो कॉन्स्टिट्यूशनली न्यूट्रल पोस्ट होता है प्रेसिडेंट का, लेकिन अगर ये वाला ऑप्शन होता तो मुझे लगता है कि कभी ना कभी हमको ये सुनने में मिल जाता है कि राष्ट्रपति लौटा रहे हैं। तो इस प्रकार का एक ना कॉन्स्टिट्यूशनल कह सकते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशनल ब्रेकडाउन हो सकता था अगर प्रेसिडेंट के ऊपर हम लोग बाइंडिंग नहीं करते काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स का, तो हमको कभी ना कभी न्यूज़ में हमेशा ये सुनने में आता कि ये पर्टिकुलर चीज़ में बन नहीं रही है प्रेसिडेंट और बाकी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर की। तो I don't think option D is सही, तो I will treat is wrong. और इसमें बोल रहा है not true, तो ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा। मैं लूंगा इसका आंसर डी और 56 का आंसर है D. Yes, we have solved this question. Let's move on to next question. Yes, which of the following statements is are true in reference to the joint sitting of parliament for passage of bill? Provision for joint sitting is applicable for ordinary bills, financial bills and constitutional amendment bills. देखिए कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल्स में तो नहीं होता है, तो ये तो ट्रू नहीं है joint sitting. In no situation deputy chairman of Rajya Sabha can preside over the joint sitting. इसको अभी होल्ड पे रखते हैं। Quorum of one sixty of the total member of the members of the house to be maintain for joint sitting. जहाँ तक मेरे को याद आ रहा है वन टेंथ है, तो इसको भी गलत मान के चलते हैं। तो देखिए इसमें क्या है, ट्रू पूछ रहा है ना, तो वन तो डेफिनेटली सही नहीं है, तो इसको हटा दो। ये कट गया, ये कट गया, ये कट गया, तो अब बच गया ऑप्शन डी। सिंपल सा क्वेश्चन है, इसका आंसर आ गया डी। तो 58 का आंसर आ गया है डी दोस्तों। उसके बाद आगे देखते हैं क्या क्या ऑप्शन है हमारे पास। इसमें इसी पेज में एक और क्वेश्चन है नीचे। Yes, from which of the following state maximum number of seats are reserve for scheduled tribes in Lok Sabha. काफी स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन है, घटना चक्र में कई बार पूछ चुका है। इसका आंसर है डी, मध्य प्रदेश। इसको हमने सॉल्व कर लिया। अब आते हैं next. Yes, which of the following committees does not come under the jurisdiction of Lok Sabha. इसमें ये कमिटीज दिए हुए हैं। देखिए ये बहुत टफ क्वेश्चन है, मुझसे तो नहीं बन रहा है, मैं इसको अटेम्प्ट नहीं करूंगा। नेक्स्ट आगे चलते हैं। तो इसको इस पर्टिकुलर वीडियो में ना आपको दोनों बताते जा रहा हूँ कहाँ अटेम्प्ट करना है कहाँ नहीं करना है। With reference to Indian parliamentary group, which of the following statement is are true? It is not an autonomous body. Former members of parliament can become its member. Deputy Speaker of Lok Sabha and Deputy Chairman of Rajya Sabha are its ex officio vice presidents. Okay, Indian Parliamentary Group, it is not an autonomous body.
ऑटोनोमस बॉडी नहीं है। ऑटोनोमस का मतलब क्या होता है कि अपने डिसीजन खुद लेती है, बाहर से इफेक्ट नहीं होती है, ठीक है। ऑटोनोमस बॉडी नहीं है, ये तो मेरे को उतना सही नहीं लग रहा है, तो उसको गलत मान के चलते हैं, ठीक है। तो स्टेटमेंट्स आर ट्रू पूछ रहा है ना, तो पहला को तो काट दो। Former members of parliament can become its member. देखो इंडियन पार्लियामेंट ग्रुप है तो जहाँ तक मुझे याद आ रहा है स्पीकर इसका प्रेसिडेंट होता है, and former members of parliament मुझे नहीं लगता है कि इनका होता होंगे। अगर हम लोग वन को गलत मान रहे हैं ना तो सिर्फ ऑप्शन डी बच जाता है, तो मैं इसका आंसर डी ही डालता, भले ही गलत हो जाता। देखते हैं आयोग ने क्या आंसर लिया है इसका, 61 का डी लिया है। येस दोस्तों, आप देख सकते हैं कैसे लॉजिक एक एक करके मेरा सही पड़ रहा है। ये जो लॉजिक है ना, ये तभी आता है जब आपको अपने पढ़े हुए चीज़ों में कॉन्फिडेंस हो। स्पेशली अगर पॉलिटी के क्वेश्चन है ना, तो इतना कॉन्फिडेंस मुझे तो अंदर से रहता है कि मैंने लक्ष्मीकांत पढ़ ली है, जितना पढ़ना चाहिए CGPSC के रेफरेंस में। इससे अगर कोई फैक्ट ऐसा पूछ रहा है जो मैंने पहले देखा नहीं है, तो मेरे एक्सपीरियंस में 95% ऑफ टाइम्स वो गलत होता है। तो यहाँ पे मैं इसलिए टिक कर पा रहा हूँ ये पर्टिकुलर ऑप्शंस। नेक्स्ट देखते हैं, ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट। ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट के बारे में आपको पता है कि ये, अ, शेड्यूल 6 वाले जो स्टेट्स है वहाँ पे है ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट। कुल मिला के ये होता है कि इनका अपना ही ट्राइबल एक, अ, कमिटी होती है, इनके हिसाब से गवर्न होते हैं। जहाँ पे रफ आइडिया मुझे पता है क्योंकि एक्सक्लूसिवली CGPSC के सिलेबस में नहीं है, लेकिन एक बार, अ, कॉन्स्टिट्यूशनल और एक्स्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज़ को पढ़ते हुए प्रीलिम्स के टाइम में मैंने कभी पढ़ा था इसको। Each autonomous district council has 30 members, देखते हैं, पता नहीं, 24 मेंबर्स ये भी पता नहीं। Rights to direct the acts pass by parliament of India in autonomous district of Assam lies with governor. Okay, uh, जैसे यहाँ पे शेड्यूल्ड एरियाज है ना, वहाँ पे भी गवर्नर का एक चेक होता है कि वो डिसाइड कर सकता है कि पार्लियामेंट और स्टेट लेजिस्लेचर के जो एक्ट्स हैं वो एप्लीकेबल होंगे या नहीं होंगे, या फिर उसमें थोड़ा मॉडिफिकेशन करना है तो गवर्नर अपने हिसाब से कर सकता है दोस्तों। तो ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट है तो यहाँ पे भी इस प्रकार का मैकेनिज्म होगा। तो मान के चलते हैं कि थर्ड ऑप्शन है ये सही है, तो यहाँ से सी और डी कट गए। क्वेश्चन में क्या पूछ रहा है, ट्रू। बार बार ये जो कीवर्ड है ना, इसको आप लिख लिया करो। तो मैं अपनी एक्यूरेसी इंप्रूव करने के लिए क्या लिखा करता था, ऐसा करके ट्रू करके लिख लिया करता था ताकि मुझे याद रहे कि ट्रू पूछ रहा है। तो इसमें जो ऑप्शन है, ऑप्शन ए या बी में फंस सकता है। तो next 6 are nominated by the governor. I think as always more inclusive option ही लेता मैं, तो इसका आंसर मैं डालता ए। देखते हैं क्या है, हालाँकि बहुत कम चांसेस इसके सही होने का। तो 63 का मैंने तो ये लिया है, आयोग ने इसका आंसर क्या लिया है, 63 का आंसर इन्होंने बी ले लिया है। तो आप देख सकते हैं कि इसका आंसर बी लिया है तो ये मेरा गलत हो गया है, लेकिन आप देख सकते हैं कि एलिमिनेट करते हुए मैं कितने करीब पहुँच गया था इन पर्टिकुलर ऑप्शंस के। बस यही सीखना है दोस्तों, करीब पहुँचना है और उसके बाद आप जो अटेम्प्ट किए वो तो आपकी किस्मत के ऊपर है। तो ये हमने अटेम्प्ट किया लेकिन अनफॉर्चुनेटली गलत हो गया, लेकिन हम रुकेंगे नहीं, आगे बढ़ेंगे। Which is are true in reference to the finance commission? There are total 5 members in the commission. True, ठीक है, वंस अगेन ट्रू बोल रहा है, ट्रू लिख लेता हूँ।
There are five members in commission, yes one plus four होता है, ये तो सही है। At least one member of the commission must be जज ऑफ हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट। जहाँ तक क्वालिफिकेशन मुझे याद आ रही है शायद ये सही है, इसको भी कर लेते हैं। The chair और man of commission can not be reappointed, ये तो स्पेसिफिकली नहीं लिखा गया है। First chairman of commission was K Santhanam, ये मेरे को नहीं पता, ठीक है। विच आर ट्रू, ट्रू तो है डेफिनेटली, फर्स्ट तो ट्रू है, तो यहाँ से ऑप्शन एलिमिनेट नहीं हो रहा है। देखिए दोस्तों कभी कभी ऐसा सिचुएशन आता है ना कि ऑप्शन एलिमिनेट नहीं हो पाते हैं, तो ऑप्शन वन तो यहाँ पे एलिमिनेट नहीं हो पाया है। At least one member of commission must be जज ऑफ हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट, इसको होल्ड करते हैं। The chairman of commission can not be reappointed, इसके बारे में कुछ स्पेसिफिक मैंने, अ, पढ़ा नहीं है फाइनेंस कमीशन के रीअपॉइंटमेंट के बारे में, तो I think option three must be wrong. तो बच गया ए और डी। ए और डी अगर बच रहा है ना तो I think once again like ज़्यादा इंक्लूसिव आंसर। अब के संतानम थे, वैसे प्लान फाइनेंस कमीशन पूछ रहा है ना, प्लानिंग कमीशन को शायद नेहरू जी थे, फाइनेंस कमीशन का I am not so sure कौन थे या नहीं थे, हम्म, थोड़ा डाउटफुल है, लेकिन ए और डी इनमें से ही शायद मेरे हिसाब से आंसर आना चाहिए। हम्म, I think I will go with A. मैं ए टिक करता अगर इस क्वेश्चन का आंसर लेना होता, क्योंकि ये वाला ऑप्शन मेरे को मोर और लेस सही लग रहा है, तो 64 का मैं ए टिक करता। 64 का आंसर इन्होंने लिया है डी, आयोग ने डी लिया है। I don't think, I think amended model answer में देखना चाहिए। I think इसका ऑप्शन ए आना चाहिए, क्योंकि जुडिशियल मेंबर्स तो होते हैं कमीशन में, और ऐसा कोई अमेंडमेंट तो मेरे ख्याल में नहीं आ रहा है, तो I think दावा पत्ती हुई होगी इस क्वेश्चन में, I am not pretty sure. आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि कौन से कौन से क्वेश्चन में आपने दावा पत्ती करी है। 67 काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। Arrange the following tennis tournaments in chronological order of the starting years. देखिए काफ़ी सिंपल क्वेश्चन है, हर करंट अफेयर मैगजीन में हर साल देता है, लेकिन फिर भी इसमें आपको लॉजिक लगाना है, तो इतना आपको पता होना चाहिए कि जो ये विम्बलडन है, विम्बलडन जो है ये होता है ब्रिटेन में, ठीक है। ब्रिटेन में हो रहा है तो जाहिर सी बात है कि, अ, दिसंबर जनवरी में वहाँ बहुत ज़्यादा बर्फ़ पड़ती है, तो हो सकता है दिसंबर जनवरी में ना करे। तो ये जो है ना विम्बलडन, कुछ ना कुछ तो ऐसा पड़ेगा कि ईयर के बीच में आए, ना दिसंबर में पड़ेगा ना जनवरी में पड़ेगा, तो विम्बलडन का एक्सट्रीम एंड में होना इज़ नॉट वेरी लॉजिकल। तो ये ऑप्शन और ये ऑप्शन कट गया। इसके बाद देख सकते हैं French Open, Wimbledon, US Open, Australian Open, ठीक है। जहाँ तक मुझे याद आ रहा है कि अगर आप देखेंगे इसको, फ्रांस कहाँ है? यूरोप में, और यूरोप में दिसंबर जनवरी में पड़ती है बर्फ़, तो मुझे लगता है कि उसमें टेनिस खेलेंगे। और अगर नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में दिसंबर जनवरी में अगर ठंड पड़ रही है तो डेफिनेट सी बात है कि दिसंबर जनवरी में सदर्न हेमिस्फीयर, स्पेशली यहाँ ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया में क्या पड़ रही होगी, गर्मी पड़ रही होगी, तो वहाँ पे इवेंट कराना ईजी होगा। तो I think इसका ऑप्शन आना चाहिए डी। तो इस लॉजिक से भी आप इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का निकाल सकते थे, ठीक है। 67 का आंसर इन्होंने लिया है सी।
आयोग ने इसका आंसर लिया है सी। दोस्तों ये भी मेरा गलत हो गया है, but I am not pretty sure इसका क्या है। I think इसमें दावा पत्ती हुई होगी। आप देखिए इसमें क्या लॉजिक दे रहा है। हाँ, मेरा लॉजिक हो सकता है गलत हो, लेकिन I am pretty sure कि इसका ऑर्डर ऐसे ही है, Australia open, French open, Wimbledon और यूएस ओपन। तो आप देख सकते हैं दोस्तों कि आप बताइए कि कमेंट सेक्शन में कि 67 का जो आंसर है वो उससे आप कितने सहमत हैं, कितने सहमत नहीं हैं। 68 काफ़ी लंबा क्वेश्चन है, which is not true, not true पूछ रहा है, फॉल्स। तो इसमें बोल रहा है जी एन यू के बारे में, it is full form is not Unix, मुझे नहीं पता। It was started by Richard Stallman, मेरे को नहीं पता। It is an open source software, yes definitely ये सही है। It is not compatible with Unix, not compatible. देखिए जितने भी प्रोग्रामिंग जानते हैं सब बोल, सबको पता है कि यूनिक्स और लाइनक्स जो है काफ़ी ओपन सोर्स वाले हैं, एंड जब भी कोई ओपन सोर्स वाला कोई प्लेटफॉर्म होता है यूजुअली कंपैटिबल होता है। तो I think not compatible with Unix वाला ऑप्शन गलत होना चाहिए। तो अगर not true पूछ रहा है तो इसका आंसर आना चाहिए डी। 68 का answer yes it is D, and ये वाला क्वेश्चन हमने सही कर लिया है। आगे देखते हैं दोस्तों, यस ये वाला एक पार्ट है। हम्म, read the following statement with reference to the Indian Council Act of 1861, ठीक है, and choose the correct option. As a result of this act, total members of Executive Council of Governor General became 7, legislative work 6 and 12. No differentiation was made between state and central subjects. State and central subjects. दोस्तों ये जो नंबर वाले गेम है ना, ये लक्ष्मीकांत में भी नहीं दिए गए हैं, तो I don't think I am going to attempt this question, तो I will just cut this all off. Next देखते हैं। यस, 1892 के एक्ट के बारे में पूछा हुआ है। Read the following statement with respect to the Indian Council Act 1892। It was implemented on 20 June 1892, पता नहीं। एट आउट ऑफ इतना members, 5 year non government members, पता नहीं। Members were given right to ask supplementary questions. तो supplementary questions, yes I think 1892 में राइट दिया गया था, जहाँ तक मुझे याद आ रहा है मेरे एडिशन की जो लक्ष्मीकांत है उसमें यहाँ पे 1892 का पोर्शन एंड होता है और यहाँ से 1909 स्टार्ट होता है। तो यहाँ पर कहीं सप्लीमेंट्री क्वेश्चन लिखा गया है, इसको चेक करके बताइएगा। लक्ष्मीकांत की इसके जो रिसेंट एडिशन है इसको जस्ट पहले वाले एडिशन में जो आपको थोड़ा थोड़ा दिख रहा है, तो I think right to ask supplementary question is correct. तो थर्ड तो ऑप्शन में आएगा। थर्ड कहाँ है? ऑप्शन ए और ऑप्शन सी में है ये, राइट? ऑप्शन ए और ऑप्शन सी में है, तो उसका आंसर क्या होना चाहिए? I think I will go with option A, ज़्यादा इंक्लूसिव आंसर लग रहा है, तो अगर मेरे को लगाना ही होता तो इसका मैं लगा देता ए। 79 का आंसर देखते हैं। 79 का ऑप्शन उन्होंने डी ले लिया है। डी में क्या बोल रहा है? डी में बोल रहा है only two. I am not pretty sure कि, कि राइट टू आस्क जो सप्लीमेंट्री क्वेश्चन है ना 1892 में दिया गया था, तो दावा पत्ती में पता चलेगा इसका क्या आंसर निकला है, but I think I don't agree with the answer. फिलहाल इसको गलत मान लेते हैं हम लोग इस पर्टिकुलर आंसर की के हिसाब से। क्वेश्चन नंबर 80 में आ जाते हैं।
Read the following statement and choose the correct option. J D Dana ने एक स्पेशल जियोलॉजिकल टाइम स्केल बनाया geological history of Indian subcontinent rock को डिस्क्राइब करने के लिए। और उसके बाद as per geological time scale Indian rocks divided into, देखो यार ये वाला जियोलॉजिकल टाइम स्केल ना बिल्कुल भी मेरे को लगता है मेरे रेंज के बाहर का क्वेश्चन है, तो इसको मैं अटेम्प्ट नहीं करूंगा। Choose the correct chronological order of given epochs, oldest one will come first. ठीक है, ओल्डेस्ट वाला सबसे पहले आएगा और न्यूएस्ट सबसे लास्ट आएगा। दोस्तों अगर आपने थोड़ी सी इंग्लिश इंग्लिश पढ़ी है तो होलो से आपको याद आएगा कि होलोकास्ट वाला होता है, ठीक है, और होलोकास्ट जो होता है ना वो मैन मेड होता है। तो एक मैन मेड डिजास्टर वाला जो एरा है ना उसको होलोसीन बोलते हैं, जो ह्यूमन से रिलेटेड होता है, तो जो सबसे रिसेंट है, तो I think Holocene तो सबसे, अ, रिसेंट में आएगा, मतलब लास्ट में आएगा, तो ऑप्शन डी नहीं हो सकता, ऑप्शन ए नहीं हो सकता। ठीक है, यहाँ पे जो चीज़ें फंस रही है ना वो फंस रही है प्लीनोसीन और प्लिस्टोसीन में। तो जहाँ तक मुझे याद आ रहा है, अ, इसमें गेस करना पाना इस I think difficult, तो या तो इधर बी कर लो या तो इधर सी कर लो। मैं होता आपकी जगह तो ऑप्शन सी मार देता। देखते हैं 81 का आंसर क्या है। 81 का आंसर बी है। दोस्तों देखो हर बार ना काम नहीं करता है, लेकिन एलिमिनेट करके आप ऑप्शंस के करीब पहुंच सकते हो। हो सकता है अगर इसमें आपके आधे लोगों ने बी मारा होता तो उनका करेक्ट हो जाता, और पिछले वाले क्वेश्चन में हो सकता है उनका गलत हो जाता। तो मोर और लेस आपको 1.33 नंबर का एडवांटेज होता ही दो क्वेश्चंस में। तो इसको आप इस तरीके से मान के चलिए दोस्तों। नेक्स्ट देखते हैं 82, यस 82 अच्छा क्वेश्चन है। National fossil food park, Shivalik park, Lonar lake. देखो जो शिवालिक पार्क है ना, इसको देखिए, शिवालिक पार्क जो है ना ये किसी भी तरीके से तिरुचिरापल्ली में केरला में नहीं हो सकता, तो बी का 3 तो नहीं आएगा, इसको हटाओ। जो लोनार लेक है जहाँ तक मेरे को याद है बुल्ढाना डिस्ट्रिक्ट में है, महाराष्ट्र में, तो डी का आ गया 1, डी का आ गया 1। डी में कितने ऑप्शन है, 2 ऑप्शन है, ठीक है, तो इसको भी हटाओ। अब देखो क्या है, national fossil wood park 3 तो यहाँ सेट है, चलो इनको जाने दो। बी और सी में ही थोड़ा सा डाउट है कि शिवालिक पार्क कहाँ है और स्ट्रोमेटोलाइट पार्क कहाँ है। बी का 4, सी का 2, चित्तौड़गढ़, ठीक है। तो इसमें तो ऐसा है कि जो शिवालिक पार्क है ना, मुझे नहीं लगता है कि वो चित्तौड़गढ़ में हो सकता है, कि चित्तौड़गढ़ जहाँ तक मुझे याद आ रहा है it is, uh, Rajasthan I guess, Chittorgarh. तो बी का 2 तो मुझे लगता है आएगा, तो I think इसका आंसर आना चाहिए सी। तो इसका आंसर मैं डालता सी, 82 का सी ऑप्शन में डालता दोस्तों, एंड 82 का आयोग ने भी ले लिया है सी, तो ये मैंने सही कर लिया है। आप देख सकते हैं कि जितने भी क्वेश्चन हम लोग बना रहे हैं ना वो परफेक्टली मुझे नहीं आते हैं, लेकिन उनके आजू बाजू की कुछ चीज़ें आ रही है तो उसमें पहुंच जा रहा हूँ। And that is the beauty of prelims, कि अगर आपको एग्जैक्टली पता भी नहीं है ना और ऑप्शन इस टाइप से सेट है तो आपको समझ में आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। Theory of plate tectonics was given by Harry Hess in 1967।
Not sure. Theory of plate tectonics is based on theory of sea floor spreading. I am not sure, को जाने दो। निम्नलिखित हिम नदी को उनकी लंबाई के घटते क्रम में सजाएँ। Arrange the following glaciers in decreasing order of their length. Length के हिसाब से तो सियाचिन सबसे लंबा है, लेकिन यहाँ पे दिख नहीं रहा है तो इट इज डिफिकल्ट. बायोफो और हिस्पार, आई थिंक सियाचिन है, उसका हिस्पार और बायोफो है, तो आई थिंक हिस्पार के बाद आना चाहिए बाफो, जहाँ तक मेरे को याद आ रहा है। तो आई थिंक, uh, हिस्पार के बाद आना चाहिए बाफो, तो आई थिंक ये वाला ऑप्शन मैं टिक करता। 84 का सी, जहाँ तक मुझे याद आ रहा है अपने नॉलेज से, 84 का सी है। यस दोस्तों, ये वाला क्वेश्चन भी हमने बना लिया है। नेक्स्ट देखते हैं। यस 85, निम्नलिखित राज्यों में वहां निर्मित बड़े बांधों की संख्या के आधार पर घटते क्रम में सजाइए। अब इसमें लॉजिक क्या लगाना है कि बड़े बांध बोल रहा है। बड़े बांध का मतलब है कि बड़े बांध के लिए क्या है कि, अ, बड़े बांध वहां पे बनेंगे जहां पे मेजर रिवर्स ज़्यादा बहती हैं, ठीक है, बड़ी-बड़ी नदियाँ, और बड़ी-बड़ी नदियाँ या तो ऐसे जगह होंगी जहाँ पे एरिया ज़्यादा है और नदियाँ ज़्यादा हैं, जो हर डायरेक्शन से उस स्टेट के नदी निकल रही है, for example Madhya Pradesh central India में, या फिर ऐसे जगह पे जहाँ पे जो नदी है अपना विशालकाय रूप ले लेती है। फॉर एग्जांपल अगर आप गंगा को देखेंगे, कोई भी नदी है ना अपने ओरिजिन पॉइंट पे बहुत बड़ी नहीं होती है, जैसे जैसे उसमें ट्रिब्यूटरीज मिलते जाती हैं वो बड़े होते जाती है। फॉर एग्जांपल आप कह सकते हैं गंगा, ठीक है, जैसे जैसे वो नीचे आती है तो अब धीरे धीरे अपना विराट रूप लेने लगती है, जैसे जैसे उसमें ट्रिब्यूटरीज ऐड होने लगती है। And that is the reason कि अब टेरेन जहाँ पे उसको बहुत ज़्यादा फ्लैट मिलती है वहाँ पे फ्लड भी होता है, जैसे बिहार। तो यहाँ पे अगर हमको कुछ देखना है तो ये है कि मध्य प्रदेश और गुजरात में चल रहा है टसल, ठीक है। तो इसमें एक अजम्पशन हम लोग मान लेते हैं कि गुजरात में तो जहाँ तक याद है कि एक ही एक ही बड़ा डैम है जहाँ तक मुझे याद है, सरदार सरोवर। लेकिन एमपी में दो तीन है, महात्मा गांधी है, जवाहरलाल नेहरू है, इंदिरा गांधी है। तो मुझे लगता है मेरे रॉ लॉजिक से कि मध्य प्रदेश का ज़्यादा आना चाहिए गुजरात से, तो गुजरात जहाँ भी है उनको काट दो, ठीक। अब देखो मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश में हम लोग देख रहे हैं, थोड़ा सा लॉजिक लगाते हैं मध्य प्रदेश वाले सेक्शन में। मध्य प्रदेश तो ऑप्शन ए और डी में मध्य प्रदेश है, गुजरात है, तीसरे में राजस्थान और तेलंगाना। अब बात जो आ गई है राजस्थान और तेलंगाना में आ गई है। तो राजस्थान और तेलंगाना में अगर बात करें, तेलंगाना छोटा स्टेट है, राजस्थान बड़ा स्टेट है, ठीक है, लेकिन राजस्थान का आधा पार्ट है डेजर्ट, ठीक, आधा पार्ट है उसका डेजर्ट। तो वहाँ निर्मित बड़े बांधों की संख्या के आधार पर घटते क्रम में सजाइए। बड़े बांध, राजस्थान में बड़े बांध जो याद आ रहे हैं, yes I think Maharana Pratap है, और भी एक आध दो बांध है। तेलंगाना में शायद एक ही बड़ा है शिव समुद्रम, इस टाइप का कुछ है क्या, याद नहीं आ रहा मेरे को एग्जैक्टली, डेढ़ साल हो गए पढ़े हुए। I think इसमें राजस्थान को पिक करना I think safe option होगा in terms of number of dams, क्योंकि ये बड़ा राज्य है। तो I think ए और डी में अगर आता तो मैं ए टिक करता, अगर ए टिक करता तो देखते हैं आयोग ने क्या आंसर लिया है। आयोग ने भी 85 का ए लिया है, तो यस ये वाला क्वेश्चन मैंने सही बना लिया है। Yes, match the following personalities with their fields in which they have been awarded Padma Shri. इस क्वेश्चन को पढ़िएगा और इसको बनाने का जो तरीका है जो मेरे पास वो ये है कि जो बंगालीज होते हैं हमेशा आर्ट और लिटरेचर में कंट्रीब्यूट करते हैं majorly, not stereotyping but usually ऐसा होता है। ये जो नाम है ना सुलरिम चोंजोर, इसका हिंदी वर्जन देखता हूँ, सुलत्रिम चोंजोर, ठीक है, ये हो सकता है या तो लद्दाखी हो या हो सकता है कि सिक्किम नॉर्थ ईस्ट साइड के हो, ठीक है, इनके नाम से ऐसे लग रहा है। एंड यूजुअली अगर सिक्किम या नॉर्थ, नॉर्थ इंडिया या लद्दाख साइड से कोई है तो वो यूजुअली सोशल वर्क में कंट्रीब्यूट करते हैं। तो अगर बी का अगर मैं मानूँ फोर, तो इसका कौन सा ऑप्शन आता है, ये, बाकी सब कट जाते हैं। There is no way in earth जिससे हम लोग इसको गेस कर सकते हैं, लेकिन अगर आप थोड़ा सा लॉजिक लगा लें तो इसके हिसाब से क्या बोल रहा है कि सुजीत चट्टोपाध्याय लिटरेचर में है जो कि सही हो सकता है, पूर्णिमा जानी आर्ट में है जो कि सही हो सकता है, विजय चक्रवर्ती ये पब्लिक अफेयर में, ये भी हो सकता है, ठीक है। तो I will say कि, बी को अगर सोशल वर्क से लिंक करें ना किसी तरीके से तो वो ज़्यादा जाता है क्योंकि लद्दाख और नॉर्थ ईस्ट में एकेडमिक ओरिएंटेशन में, ठीक है, लिटरेचर एजुकेशन हो गया, इसमें यूजुअली मैंने तो नहीं सुना है कि पद्मश्री मिल रहा है, अ, तो I think बाकी ऑप्शंस के ज़्यादा चांसेस है कंपेयर टू सुलरिम चंजोर का लिटरेचर के लिए मिलने का। तो I think इसके लॉजिक के हिसाब से I will go with option B, और CGPSC ने भी इसका आंसर लिया है बी। यस, यहाँ पे भी क्रैक हो गया है हमारा पर्टिकुलर क्वेश्चन। आर्थिक सर्वेक्षण के अनुसार निम्न राज्यों को दुग्ध उत्पादन के आधार पर घटते क्रम में सजाएँ। I think दुग्ध उत्पाद, अब मध्य प्रदेश मध्य प्रदेश और गुजरात ये बड़े हैं। मध्य प्रदेश गुजरात यहाँ पे चल रहा है ऑप्शन। गुजरात पंजाब तो ऐसा तो डेफिनेटली नहीं हो सकता कि मध्य प्रदेश से ज़्यादा पंजाब कर दे, है ना। मध्य प्रदेश गुजरात हरियाणा पंजाब, ये भी एक ऑप्शन है। तो इसमें लॉजिक लगाइए कि गुजरात का ज़्यादा हो सकता है, मध्य प्रदेश का ज़्यादा हो सकता है। वंस अगेन गुजरात में अमूल है तो हो सकता है ज़्यादा प्रोडक्शन होता हो, ऐसा आप लोग सोचेंगे, but at the same time देखो सबसे ज़्यादा मिल्क प्रोडक्शन तो I think UP का है, जहाँ तक मुझे याद आ रहा है। यूपी के बाद किसका है वो देखना पड़ेगा। तो ऑप्शन सी तो हमने काट दिया है, तो गुजरात मध्य प्रदेश पंजाब हरियाणा, I don't think Haryana will be producing more than Punjab, तो ये वाला ऑप्शन भी मेरे को काटते हुए लग रहा है। तो ऑप्शन जो आंसर है वो ए या बी में आएगा। गुजरात मध्य प्रदेश में किसका ज़्यादा हो सकता है, और दिमाग लगाते हैं। I think Gujarat will be producing more than Madhya Pradesh, क्योंकि वहाँ पर कोऑपरेटिव भी है। मध्य प्रदेश अगर ज़्यादा प्रोड्यूस करता तो I think Madhya Pradesh tribal state भी हो जाता है, तो वहाँ पे फॉरेस्ट एरिया भी बहुत है, तो मुझे नहीं लगता है कि उतने कैटल्स वहाँ पे रखते होंगे compare to Gujarat. I think I will go with A. अगर मुझको जाना होता ना तो 91 का ऑप्शन ए ही मानता। आयोग ने इसका आंसर लिया है बी दोस्तों, तो ये क्वेश्चन हमारा गलत हो चुका है। I think इसका दावा पत्ती में कुछ ना कुछ निराकरण होना चाहिए, क्योंकि Madhya Pradesh I don't see it, don't see it producing more. लेकिन ठीक है, अगर मध्य प्रदेश भी करता होगा, लेकिन मेरा लॉजिक यहाँ पे काम नहीं आया। But compare to all other questions मुझे नेट पॉजिटिव ही हुआ है। तो ऐसा नहीं है कि हर बार आपका लॉजिक काम आना है, कहीं कहीं गलतियाँ भी हो जाती हैं। लास्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, अब ज़्यादा क्वेश्चन नहीं देखेंगे, लास्ट क्वेश्चन देखेंगे, ठीक है। यस, निम्न कढ़ाई कलाओं का उनसे संबंधित राज्य से सुमेल कीजिए। फुलकारी, धरनिया, कुसटी, करचोबी, ठीक है। अब इसमें ना जब भी कोई आर्ट की बात होती है ना, तो साउथ इंडियन जो आर्ट्स होते हैं ना, हमेशा अलग से ही साउंड करते हैं। अगर हमारे बोलचाल के भाषा में अगर कुछ है ना, तो कहीं ना कहीं सेंट्रल इंडियन या नॉर्थ इंडियन वाले साइड से या स्टेट से कनेक्टेड होगा दोस्तों। लेकिन अगर हम लोग इसमें बात करें फुलकारी, तो फुलकारी तो कर्नाटक नहीं हो सकता, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा ना कलाकारी टाइप का साउंड कर रहा है, तो ये नॉर्थ में ही है, यूपी, बिहार, सेंट्रल इंडिया वाले रीजन में। तो ए का वन तो नहीं हो सकता, तो ए का वन नहीं हो सकता, तो ये दोनों ऑप्शन कट गए, ठीक है। तो बात किसमें फंस गई, बी और डी में, और बी में भी ये ऑप्शन सेम है, सी और डी के ऑप्शन से ये फंस रहे हैं ऑप्शन बी और डी में, ठीक है। तो सी और डी का हम लोग डिसाइड कर लेंगे। तो करचोबी और कसुटी, जो कसुटी है ना ये थोड़ा कर्नाटक टाइप का लग रहा है, तो इसमें हम लोग वन दे सकते हैं और इसमें हम लोग थ्री दे सकते हैं। तो कुल मिला के जो ऑप्शन आना चाहिए इसके हिसाब से लास्ट में वन और थ्री, तो इसका आंसर जो आना चाहिए डी। तो हंड्रेड का ऑप्शन जो है मैंने ले लिया डी, कुछ नहीं किया, लॉजिक सिंपल था, मैंने उसका फोनेटिक्स देख लिया कि क्या होना चाहिए। एंड यस दोस्तों, आयोग ने भी इसका आंसर लिया है डी। तो दोस्तों ये आखिरी क्वेश्चन था, बहुत लंबा वीडियो था। अब देखते हैं कि हमने कैसा परफॉर्म किया इन टोटल 50 क्वेश्चंस के बीच में। दोस्तों फाइनली हमने कैलकुलेट कर लिया है कि कितना कितना हमने अटेम्प्ट किया था। तो टोटल क्वेश्चन जो थे वो 50 थे, इसमें से हमने लगभग सात क्वेश्चन छोड़ दिए हैं। इनमें जो करेक्ट आंसर्स जो आए हैं थर्टी क्वेश्चंस में आए हैं, और जो रॉन्ग हुए हैं वो लगभग थर्टीन क्वेश्चंस हुए हैं। तो दोस्तों इसमें हम लोग कैलकुलेट करेंगे तो three into two plus sixty हो गया, और जो क्वेश्चंस गलत हुए हैं उसमें हो जाएगा लगभग माइनस नाइन, आपको लगभग फिफ्टी वन नंबर का फ़ायदा हो रहा है। तो देख सकते हैं दोस्तों प्लस फिफ्टी हमने ऐसे क्वेश्चंस पे उठाया है जहाँ पे अटेम्प्ट करना उनको मुश्किल था और सिर्फ एलिमिनेट करने से। इसके ऊपर जब मैं बाकी बचे पचास क्वेश्चंस की लेयर चढ़ाऊंगा जो कि इजी प्रकार के हैं, तो दोस्तों वहाँ पे 100 में से at least I will be able to score 60 marks more. तो दोस्तों अगर इस पर्टिकुलर एग्जामिनेशन में मैं बैठता तो कुछ नहीं तो कुछ नहीं, यहाँ पे लगभग 110 नंबर तो बन ही रहे हैं। और अगर मान लेते हैं कि मैं रूम में बैठा हूँ, आराम से बना रहा हूँ, वहाँ पे हो सकता है एग्जाम का प्रेशर होता है, नए क्वेश्चन देखने का क्वेश्चन देखने का प्रेशर होता, तो वहाँ पे अगर मान लीजिए थोड़ी सी गलती हो भी जाती तो मान लेते हैं यहाँ पे लगभग ऐसा होता कि 25 क्वेश्चन सही होते और यहाँ पे लगभग, अ, हम लोग मान के चल लेते हैं कि यहाँ पे लगभग 18 क्वेश्चन और गलत हो जाते हैं, ठीक है। तो इसमें से नेट कितना निकलता, 25 इंटू टू, ये लगभग निकलता है यहाँ पे 50 नंबर प्लस, और माइनस में कितना हो जाता, 12 नंबर, ठीक है। तो कुछ नहीं तो कुछ नहीं, 38 नंबर तो मेरे प्लस तब भी होने थे, प्लस 38 नंबर उस सिचुएशन में भी मेरे हो ही जाने थे अगर मैं एग्ज़ाम के प्रेशर में आके थोड़े से कम क्वेश्चन अटेम्प्ट करता तो। अब इस प्लस 38 में मान लो मुझे लगभग 60 नंबर और मिल जाते उन रिमेनिंग 50 इजी क्वेश्चन जो हर किसी ने बनाए हैं, तो यहाँ पे भी लगभग 98 नंबर्स तो मेरे बन ही रहे थे, जो कि इस बार के कट ऑफ 78 से लेके 83 से बहुत ज़्यादा सेव है। वंस अगेन 15 से लेके 20 नंबर सेफ है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं किस प्रकार से एलिमिनेशन बिना किसी एफर्ट के आपके नंबर बढ़ा सकता है। मैं बार-बार आपको कहता हूँ कि prelims is not about knowing facts anymore, आपको थोड़ी सी स्ट्रेटेजाइज करना पड़ेगा, थोड़ा सा लॉजिकली एलिमिनेट करना पड़ेगा। थैंक यू सो मच दोस्तों कि आप लोगों ने लगभग डेढ़ घंटे का लेक्चर लगातार देख लिया है। आपको कैसा लगा ये लेक्चर, कितना हेल्पफुल है आपके लिए, just let me know in the comment section. Diwali के पहले I will try to put two three more videos, and just in case I am not able to put the videos, ये डेढ़ घंटे का जो पर्टिकुलर, अ, वीडियो है जो आज कंपाइल हुआ है आप लोगों के सामने मैं लेके आया हूँ मेरे बहुत ही व्यस्त कार्यकाल के दौरान। तो, अ, I have tried my level best दोस्तों, आप लोगों की जो स्टडीज़ है उनको थोड़ा सा और इफेक्टिव बनाने के लिए। Thank you so much. Just in case मैं और वीडियोस अपलोड नहीं कर पाता हूँ, अ, दिवाली के पहले, तो a very very happy Diwali to all of you. We are just like a big family, and मेरी दिवाली तो उसी दिन बनेगी जब लिस्ट आएगी and I will see my students succeeding in CGPSC। चलिए दोस्तों, ये सब चीज़ें सीख लीजिए। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।